जिन्दगी में कई बार ऐसे मौके आते हैं जब आपको दो में से कोई एक चीज चुननी होती है और मेरे सामने भी एक ऐसा मौका आ गया था जब या तो मुझे साहित्य चुनना है या फिर संगीत चुनना है मेरा जो बाल मन था किशोर मन था उसने समझा कि निरूदा जो है बंगाली के कोई कवी है यूंकि दात तो बंगालियों में जोड़ता है मैं लगभग भुखमरी के आसपास पहुँच गया लेकिन भूख का वो दौर मैंने काजू खा कर भी जाए रिसेस में एक बैक बेंचर आया और उसने बोला कि यह जो गीत चत्रवेदी नाम छपा हुआ है मैगजीन में नीचे क्या यह तू ही है मैंने देखा हाँ यह तो मेरी ही कहानी है और मैंने का हाँ यह मैं हूं मैं अपनी तुलना उस उस लड़की की तरह करता हूं जिसका फ्लैट नंबर 302 में मायका है और फ्लैट नंबर 304 में ससुराल है जो एक लेक की स्वतंतरता को अच्छादित कर देने वाला आग्रह है उससे जरूर मुझे एक परहेज होता है क्रिश्न बल्देव वैद पहली नजर में ही लगते हैं कि हाँ यह बेकट के समकालेन है मैंने अपनी रचनाएं अलोक प्र अठीय होने की हद तक जा करके प्रोजेक लिखी है विचार धारा के साथ अगर आप चल रहे हैं तो आपको धारा का दास बनना ही पड़ेगा लेकिन यदि आप विचार के साथ हैं तो आप किसी भी धारा के दास नहीं बनेंगे ग्रांट अगर हम उख से उपन्याष में अ भी करते तो भी अनीता को पलन को बो ग्रांट अल्रेडी मिल चुकत आपने न बहुत ही चतुराई से मेरे चारों प्रिये लेकर कों का नाम ले लिया मैंने अपने लिए एक निजी कैनन बना रखा है बो मा को पा शाम के साथ साड़े साथ बजे भामना के घर पहुंचे कॉल बजाई और जैसे ही दरवाजा खुला टीवी पे माधरी दिख्षित गाना गा रही थी मेरा पिया घर आया ओराम जी नमस्कार स्वागत है आपका संगत में मेरा नाम है अन्जुम्शर्मा आज मेरे साथ एक ऐसे कवी कथाकार बिचारक आलोचक हैं जो कहते हैं कि भाशा हडपा की गलियों की तरह होती है और प्यार मेसपोटामिया की गलियों की तरह जिनके खुशियों के गुप्त चर टेबल लेंप लगाकर अधूरी चीजों के देवताओं को खोचते हैं हाल ही में उनका एक नया उपन्यास आया है सिमसिम मैं बात कर रहा हूँ गीत चतुरवेदी की बहुत बहुत स्वागत है गीत जी बहुत शक्रे आपका अन्जम जी दूसरी बार मिल रहे हैं जी हाँ और ये एपिसोड भुपाल में शूट हो रहा है कब से भुपाल में रह रहे हैं मुझे भुपाल में रहते हुए मैं 2009 में दूसरी बार दूसरी पारी में भुपाल रहने आया था उसे पहले 2005-2006 में दो साल का वक्त मैंने भुपाल में ग आप बंबई में रहते थे वहीं पर पैदा हुए और वहीं पर आप युवा होते हुए आपने बंबई को बदलते हुए भी देखा होगा अपने सामने कई बार हम अपने बच्पन के शहरों को कभी अपनी पीट पर तो कभी अपने दिल में बसा कर गूमते हैं आप के लिए बंबई की क्या यादे हैं जो अभी भी आपको कौन थी होंगी बंबई की ठीक बाद मैं भोपाल नहीं आया था बंबई और भोपाल के बीच में एक बहुत लंबा अंतराल था जिसमें कई सारे शहर मेरे ख्याल से 13-14 शहरों में उस दौरान में रहा था मुंबई जो है वो मेरी स्मृतियों का शहर है क्योंकि बच्पन वहीं भी था, परिवार वहीं था सब कुछ मेरे साथ जो भी जीवन में महत्योपूर्ण होना था प्यार, मुहबब, पढ़ाई, लिखाई, शादी, ब्याह, सब कुछ मुंबई में हुआ तो मुंबई को मैं इस तरह याद करता हूँ जैसे अपना पुरा का पुरा परिवार है मेरा हम चार भाई बहन थे, मुझसे बड़ी, सबसे बड़ी मेरी बहन थी फिर मेरे बड़े भाई, फिर मैं, और फिर मेरी छोटी बहन चार लोगों का हमारा यह परिवार और माता पिता पूरे घर में किताबें ही किताबें होती थी, संगीत के कुछ उपकरण होते थे तो जो सबसे अच्छी स्मृतियां है मेरी, वो किताबों की पढ़ाई के साथ है कि हम चारों भाई बहन जाएं गर में, अलग-अलग कोनों में अपने-अपने अंदाज में बैठ चाते थे और किताबें पढ़ा करते थे और कई बार पढ़ी हुई किताबों का नाटिय रुपांतरान आपस में करते थे घर में ही, राइंग रूम में ही एक सेट बन जाता था अघोशित अद्रिशी किसम का सेट जिसमें अद्रिशी किसम के प्रॉप्स के साथ हम जो है उस पूरे अद्रिशी को एनेक्ट किया करते थे और वो एक बहुत मज़ेदार काम हुआ करता था और फिर जब रात होती थी और आसपरोस के और भी लोग जमा होते थे तो फिर बूतों की कहानिया होती थी अभी भी मैं पिछले दिनों मंबई के आ हुआ था अभी चार ते पांस दिन पहले ही में लौट करके आया हूँ तो उस जमाने के सारे हमारे कजिन्स और पासपरोस के मित्र सब इकठा हुए थे और जो सामोहिक रूप से हम याद कर रहे थे वो रात के धाई भजे की उस चोडायल को जो घर के बाहर से पायल चंकाते वे गुजरती थी जिसे हम में से किसी नहीं नहीं देखा था लेकिन जिसकी ख़बर हम सब ने उड़ाई थी और फिर दीरे दीरा हमारा पूरा महला उससे डरने लगा था तो वे एक अलग किसम का रोमांज था इस तरह की बहुत सारी कहानियां चोटे-चोटे किस्से के स्मिर्ति में हैं ये तो बच्पन की बते हो गई सारी कि सारी बड़े हो रहे होंगे आपकी पढ़ाई चुकी वहीं पर हुई है और मैंने सुना आप एक रॉक बैंड भी खोलना चाहते थे पराना चाहते थे वो तमाम चीजों के बारे में चुडएल से लेकर जो अद्रिश्य चुडएल थी वहां से लेकर और रॉक बैंड बनाने तक का वो जो सफर था वो एक जागता हुआ भूत जो था संगीत के साथ हम लोगों का रिष्टा न घर से ही बन गया था क्योंकि मेरे पिता जी साहित और संगीत दोनों से जुड़ लेवे थे वो बहुत अच्छा तबला बजाते थे बहुत अच्छी बांसुरी बजाते थे तो ये जो कान में जो स्वर लहरियां पढ़ना था वो उस में तब बिलकुल बच्पन से शुरू हो चुका था और जैसे ही हम थोड़ा सा होश संभालने लायक हुए हमारा जुड मुझे भाई की तरफ से बहुत हद तक आई और उनका एक्सपोजर था वो पश्चिमी रॉक म्यूजिक की तरफ और उनकी संगत में रह करके मुझे वो संगीत अच्छा लगने लगा और एक आकांक्षा मेरे भीतर ये बन गई थी कि मेरा अपना खुद का एक रॉक बैंड हो हमने एक रॉक बैंड लगबग बना भी लिया था जिसमें हम गाने खुद लिखते थे गिटार पर अपने गाने कंपोज किया करते थे और बंबई में सड़क के डिवाइडर जो होते हैं वह खुब चोड़े चोड़े होते हैं तो हम कई बार उस सड़क के डिवाइडर बैट करके वहां चोटा मुटा शो करते थे परफॉर्म करते थे और लोग वहां जमाओ करको इसको सुन भी लेते थे आप गाते थे हां में गाता था अब नहीं गाता हूं मुझे अंदाजा था इसलिए मैंने तुरंट कहा क्योंकि एक समय के बात में मुझे यह एहसास होने लगा तेकि जिंदगी में कई बार ऐसे मौके आते हैं जब आपको दो में से कोई एक चीज चुननी होती है और मेरे सामने भी एक ऐसा मौका आ गया था जब या तो मुझ आपके पास बहुत उपकरन होने चाहिए आपके पास रेकॉर्डिंग की सुविधाएं होनी चाहिए आपके पास इतना इतनी लक्षरी होनी चाहिए कि आप उसके अंदर पूरी तरह इन्वाल्व हो सकें तो हम उस तरह उन चीजों को उस तरह से अफोर्ड नहीं कर सकते थ वो कई बार बिना किताब यानि किसी दूसरे से किताब उधार ले करके भी शौक को पुरा किया जा सकता था किताब में तो हमारे इफ्रात में थी, लेकिन हम नई चीजों को दूसरों से इस तरह प्राप्ट कर लिया करते थी पिता लिखते थे? आँ पिता जी लिखते थे मेरे इनमें उनकी रचनाए खुब प्रकाशित हुई थी, हलाकि वो अपनी रचनाओं को लेकर के बहुत ही संकोची रहते थे और बहुत उसे दूर तक ले जाने के लिए कुछ जादा सोचते नहीं थे, लेकिन उनकी रचनाए अपने समय की अच्छी पत्रिकाओं में प्रकाशित होती थी, तो कह सकते हैं कि संगीत और साहित थे, दोनों पिता के तरफ से, पिता की तरफ से आया, जिसको कह सकते हैं कि खुन में था, और मा की तरफ से क्या आया, कुछ चीजें रहियों की जो मा से आपने ली होंगी, मा की तरफ से मासूमियत आई, मा की तरफ से भोला पन वो आया कितने बेहन बाई आप मेरी सबसे बढ़ी बेहन फिर उनसे पढ़े उन Gwen's चोटे भाई फिर मैं फिर मेरी छोटी बेहन हम चार खे और ешतल इस सा हिए पड़ते थे सब संगीद नहीं साहीत नहीं पड़ते थे तिस sister में लगा करती थी और वो circulating होती थी आप उनकी membership ले लीजिए तो उनके पास नई किताबें होती थी आप हफते भर के लिए किताब लीजिए पचीस पैसा किराया दीजिए और किताबों को पढ़ करके लौटा दीजिए तो हमारे हैं ऐसी कई उपन्यास संभावता पढ़ रहे थे वही मैं सुनाने जा रहा था तो हमारे हैं सर्कुलेटिंग लाइबरी से किताबें आती थी और वो दोनों बैट करके जासुसी उपन्यास पढ़ा करते थे मेरे बड़े भाई और मेरी बड़ी बहन सुरेंद्र मोहन पाथा अगबेद प सुधीर पता नहीं क्या क्या है इसे मैं जानू एकाद पर मैंने उठाई भी वो किताब पढ़ना चाहा मैंने लेको नोनों नो मुझे डांट दिया बुला कि नहीं यह सब तिमारे लिए नहीं है तुम अच्छे बच्चे हो तुमको प्रेम चंद पढ़ना चाहिए तो मैं सर्कुलेटिंग लाइब्रेरी से प्रेम्चं लेता है अलगी तो और दूसरी कताबं जैसे कामाइनी लेकर आया था कामाईनी उस उम्र में मुझे बहुत कुछ कंठस्त थी, बहुत कुछ याद थी, समझ में ज्यादा आता नहीं था, क्योंकि अद्वैत वेदान्त का जो सिधान्त है, या जिस दर्शन के उपर पुरी कामाईनी टिकी हुई है, वो तो बहुत बाद में अध्यान करने के बाद समझ में आई, लेकिन वो जो लै थी, वो जो गीतातमकता है कामाईनी की, और शब्द के साथ जो क्रीडा है, वो सुम्र में भी पकड़ के रखती थी मुझे, और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इसके बाद, इसके बाद आप पार्ट टाइम नौकरियां करने लगे, जब बहुत संपन्य नहीं थे, और कुछ ने कुछ जरूरत हमेशा लगी रहती थी, तो पढ़ाई के साथ हमने नौकरियां भी की, लेकिन एक चीज़ बहुत सुन्दर है, जो अब भी मैं याद करता हूं, कि तमाम संगरशों के बाद भी हम चारों भाई बहन उस पूरे दौर म हसते खिलखिलाते ठटाते रहते थे, हमेशा हमें लगता था कि हम बहुत खुश हैं, और अब जब मैं खुद बच्चों का पिता बन गया हूं और उस पूरे दौर को याद करता हूं, तो मुझे लगता है यह इसलिए था, क्योंकि मेरे माता और मेरे पिता एक दूसरे से प्यार करते थे, और वो इतना प्यार करते थे कि हर समय साथ रहते थे, हम उन्हें लावबर्ट कहा करते थे, तो एक दूसरे के प्रति प्यार और सम्मान के कारण, तमाम अभावों और संघर्शों के बावजूद घर का माहल उन लोगों ने बहुत खुशनुमा बना के रशनी के जो चकत्ते हमारे आसपास बनते थे, वो बड़े सुख से भरे दिखते थे हमें, तो ये बात मुझे उस दौर को याद करें। का जो प्रभाव है, वो जो दूर होने का प्रभाव है, वो आपके उपर या आपके लेखन पे किस तरहीके से पड़ा और उसने क्या दिया। ये मैं तेज साल का हो गया था, तब रोजगार की तलाश में मैंने मुंबई छोड़ी। और वो जीवन का सबसे मुश्किल समय भी था, क्योंकि जिस शहर में मेरा सब कुछ है, मेरा परिवार है, मेरे सारे मित्र, यार, दोस्त हैं, उसको छोड़ना और किसी एक अंजान शहर में जाके सेटल होना, ये एहसास ही मुझे अंदर यंदर खाय जा रहा था, लेकि फिर भी बहुत जरूरत थी, क्योंकि नौकरी तो चाहिए थी, तो मुंबई से मैं इंदार आया, और एक बहुत दिल्चस्प किस्सा है, मैं अप पास-पास पहुँच गया, लेकिन भूख का वो दौर, मैंने काजू खा कर बिजाया, यानि मेरे पास खाने के लिए रोठी नहीं थी, लेकिन मैं काजू खा रहा था, ये एक अलग किस्म का विरोधा भास है, मेरे पास पैसे थे नहीं मुंबई से निकलते समय, कुछ पैस मुंबई से इंदौर निकलते समय, विवा हो चुका था, विवा के छे मैने बीच चुके थे तब दे, तो मुंबई से इंदौर जाते समय, भावना ने मुझे वो दोनों पैकेट काजू के पकड़ा दिये, मेरे खाल से आधा-धा-धा किलो के पैकेट से दो, और जब मैं मैं इंदौर पहुंचा और वहां तीन-चार दिन होटेल में रुका और फिर उसके बाद अपने लिए किराय का मकान ढूंड़ा और उसको एडवांस दिया और कुछ और चीज़ें खरीदी, उन सब में मेरे सारे पैसे कम हो बेश खत्म हो गए, बहुत कम पैसे बचे, तो मैंने सावधानी बच कुछ सिगरेट के पैकट्स खरीद कर रख लिये थे, मुझे चाय पीने की गहरी लग थी, तो चाय वाले के साथ बाचीत हो गई थी, लेकिन मेरे पास खाना खाने के लिए पैसे नहीं बचते थे, तनखा आने में अभी 35 दिन बचे हुए थे, तो मैं को थोड़े से काजू, शाम को थोड़े से काजू, इसी तरह खाका के और सिगरेट पी-पी करके अपना पूरा समय गोजारा, पचीस दिन बाद जब मैं फिर मुंबई पहुचा किसी काम के लिए, किसी कारिकरम के लिए और इन दौर में अखबार से चुटी मांगी, कि मु जब किस्म का योग है, कि रहना तो भूखे है, लेकिन उस भूख को मिटाने के लिए काजू खाना है, तो ये बिलकुल एक अलग किस्म का विरोधा भास, कभी-कभी हास्यास्पद, और कभी-कभी बहुत ही प्रेरक, क्योंकि ये अन्यूजूल है, बिलकुल अलग, साहिते सल की उमर में कहानी छपने ने कितना आत्मश्वास जगाया होगा, क्योंकि आप लिख तो कहानी रहे थे, फिर कभीताओं की तरफ कैसे मुड़ गए, पहली तो कहानी थी, बच्चों की कहानी थी, वो मैंने लिखी, उसके लिए मुझे मेरी बड़ी बहने प्रेरित किया थ उन्हें लगता था, कि मेरे भीतर लेखन के गुण हैं, और उन गुणों का विकास करना चाहिए, वो मुझे हमेशा प्रुटसाहिद करती रहती थी, मैंने वो कहानी लिखी, किसी को उसके बारे में नहीं बताया, फुल इसकेप कागस पे दर्ज किया, और तिंकल में छपन अतुरवेदी नाम छपा हुआ है मैगजीन में नीचे, क्या ये तू ही है, मैंने देखा, हाँ ये तो मेरी ही कहानी है, और मैंने का हाँ ये मैं हूँ, और फिर मैं बहुत देर तक उस किताब को, उस पन्ने को सहलाता रहा, और तक पहले बार मुझे ये महसूस हुआ कि भा भाषा जो है, वो मेरे लिए त्वचा की तरह है, कि जब कोई किसी चीज पर यब कोई भाषा का गलत प्रयोग करता है, तो मुझे वैसा ही दर्द या वैसी तकलीफ होती है, जैसे त्वचा पर सूई कोई चुभा रहा हो, तब होता हो, तो त्वचा वाला रिष्टा महसूस हुआ, और निश्ची थी, जब 13 साल के उमर में आपकी पहली रचना चप जाए, पहली कहानी चप जाए, वो भी ऐसी जगह पे, टिंकल में, जिसके संपादक अंकल पै हो, जिनके बारे में ये मशूर हो, कि वो मिलने वाली रचनाओं में से नुन्यान भी प्रतिश पास तो बढ़ना ही था, अनन्त पाई, तो उन्हें तो मैं बहुत श्रद्धा से याद करता हूँ, अनन्त पै को, कमाल के आद में से अनन्त पाई, अधभुत, अधभुत, उन्होंने, हम, कि वहल हमारी है नहीं, बलकि पूरी, जो पिछले 40, 50, 60 साल में, जो जो जनरेशन बढ़ी हुई हैं, उन्हें सब के बचपन को एक आकार और रूप गड़ने में, और एक सांस्कृतिक आहार प्रदान करने में, अनन्त पै की बहुत बढ़ी भूबी करनी है, मैं 13 या 14 साल का था, और आश्ट्रिय वालभून में में आया जाय करता था, उस दौरान एक कवि उसमें लिखी थी, और मुझे यह नहीं पता था, कि यह अनन्त पाई है, क्योंकि आप 14 के था, वो क्या पता है, कि वो कौन है, तो उन्हें बोला, कि मैं 3 करताएं, रचनाएं लेकर जा रहा हूं, और यह छपेंगी, मुझे लिगा हूंगे कोई, ले गए हूंगे, सालों बाद जब हम सोचते हैं, कि अच्छा अनन्त पाई ने भी एक पूरा का पूरा बाल साहिते वाला एक पूरा युग जो है, उसको दिशा देने का काम किया था, अद्भूत काम है, उनके योगदान को तो यहीं से ही प्रणाम जरूर करना चाहिए, 17 की उम्र में फिर क किताबों के साथ तो चुकि मेरा रिष्टा था ही, मैं कहानियों पर भी काम करता था, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि मैं कहीं ने कहीं अंदर से गद्दी के ज्यादा करीब हूँ, लेकिन कविताएं मुझे बहुत आकरशित करती थी, और मैं कविताओं से इसलिए भी ज खुद ही लिख लिख करको ने रिजेक्ट कर दिया करता था, क्योंकि वो बात, वो चीजें महसूस नहीं होती थी, और जब 17 की उम्रे में ऐसा लगा कि कुछ एक एकाहत दो-चार चीज अच्छी बन गई है, तो मैंने उसे छपने के लिए बेजा, जनसत्ता में पहली बार कविता प्रकाशित हुई, और जब जनसत्ता में पहली बार प्रकाशित हुई, तो वो भी एक बहुत शांदार, बहुत सुन्दर अनुभव हुआ हुँ, क्योंकि उस जमाने में तो ऐसा था नहीं, सिर्फ अखबार ही थे, वो सबसे बड़े मीडियम थे, और जनसत्ता उस जैसे जनसत्ता जो है, नाई की दुकान में बहुत मिलता था, तो जिस दिन मेरी कविता छपी थी संडे को, रविवार को, उसी दिन में बाल कटाने गया हुआ था, तो थोड़ी दिर में मा मौझे, तमाम लोगों ने मुझे पहचानना शुरू कर दिया, तो जो शोरत जो अचानक बाहर दिखने लगी मुझे, फिर मैं जब दूसरे दिन कॉलेज बगर रगया, लोकल ट्रेन में, वहां मुझे दो-चार-पाश लोगों ने पहचानना शुरू कर दिया, इस तरह यह जो रिकोगनीशन है, यह मिलनी शुरू हुई और उसने जो है अन्तता आकरशि जाओगा? यह चीज जो है, शायत कविता के लिए बनी है, फिर यह बात बहुत बात में, उस समय तो बस एक एक्सपरिमेंट के तौर पर यह कर रहा है हमें, लेकिन यह बात बहुत बात में समझ में आई, कि यह कुछ पलों की बात होती है, कविता एक नन्हे प्रकाश को जो है बात है, मतलब ऐसे समझिये कि हम एक अंधिकार से भरेवे कमरे में घुसे हैं, और हमने माचिस की एक तीली जलाई, और उस तीली की रोशनी में पूरे कमरे को देखने की कोशिश की, पूरा कमरा तो नहीं दिखाई दिया, लेकिन तीली के आजपास का छोटा सा परिवेश दिख गया, और वो कितनी देर तक चला, चार-पांच सेकंड्स तक, तो माचिस की तीली से जला के देखा गया संसार के वार कविता जैसा है, और कहानी ये क्या है, कि आपने ये कहानी या उपन्यास क्या है, कि आप कमरे में घुसें, और आपने बटन ओन किया, लाइट ओन हो गई, तो लाइट ओन होते ही, पुरा कमरा रोशन हो गया, आपको हर चीज दिखने लग गई, लेकिन कभी-कभी वो जो तीली का जो आप हिस्सा कह रहे है, जो छोटी सी जो लौ होती है, आस-पास का, वो भी कभी-कभी बहुत विराठ होती है, जैसे राम किशक्ति पू मृति भी छोटी सी जो जो जोती है माचिस की, वो इस मृति में ज्यादा देर तक रह जाती है, वो बिलकुल वैसा है कि एक पल के लिए अंदिकार मिठता है, रोशनी आती है और फ्रेम पर चित्र बन जाता है, जैसे फ्लाश होता है, बिलकुल उस तरह का काम, तो वो हमार मृति को, हमारी संबेदनाओं को, हमारे पूरी समझ को बहुत देर तक जोड़ती है, वो छोटी सी जोती, उस जोती के प्रति मेरा आकरशन लगाता है, बढ़ता चला गया, क्योंकि उस जोती को पकड़ना अपने आप में सबसे बड़ी चुनावती थी, कहानिया लिख रह अमूमन, पहले लोग कभी जो होते हैं, कविताएं ही लिखते हैं, गद्य फिर लिखते हैं, या फिर जो गद्यकार होता है, खूब गद्य लिखता है, फिर सोचता है, लाइए, कविता बे हाथ-हाथ मा लिया जाए, आप दोनों चीज़े साथ रहे थे, तो मूल है क्या? पता नहीं, लेकिन इस तरह से कहें, देखिए, टेक्निकली तो पहली चीज चो प्रकाशित हुई, बच्चों की कहानी थी, लेकिन इसके साथ में बड़े लोगों की कविता भी पहली बारी प्रकाशित हुई, शायद पहले मन में कुछ और चलता रहा हो, क्योंकि लेखक भ अपनी तुलना उस लड़की की तरह करता हूँ, जिसका फ्लैट नंबर 302 में मायका है, और फ्लैट नंबर 304 में ससुराल है, बिल्कुल लगा हुआ है, एक जो है उसका गद्य है, मायका उसका गद्य है, ससुराल उसका पद्य है, और वो अपने मायके से ससुराल में इतनी बार आती जाती है कि एक दिन वो भूल जाती है कि उसका मायका क्या था और उसका ससुराल क्या था दोनों चीजें गड़ मड़ हो जाती है तो मेरी इस्तिती बिलकुल वही है मेरे लिए अभिव्यक्ति बहुत महत्वपूर्ण है विधाएं उतनी महत्वपूर्ण नहीं है अभिव्यक्ति समझ में आ गई कि भई अभिव्यक्ति बहुत जरूरी है लेकिन ये बात 17 साल के उमर की थी लेकिन 3 साल बाद 20 की उमर में आप सब चीजों से किनारा करके और एक आंत में चले जाते हैं ताकि आप विश्वसाहित्य का अध्यान कर सकें अभी तक आप भारतीय कविता की तरफ थे भारतीय परंपरा की तरफ थे लेकिन अचानक से आपको लगा कि नहीं विश्वसाहित्य पढ़ना चाहिए क्यों? हाँ यह एक बहुत बड़ा परिवर्तन आया था उसमें सतरह के उमर में पहली कविता प्रकाशित होने के बाद जो कविताओं का अगला सेठ है वो हिंदी की लगभग सभी अच्छी पत्रिकाओं में प्रकाशित होने लगा मेरा दूसरा सेठ जो है पहल में प्रकाशित हुआ तीसरा समकालिन भारती इसायत में चोथा उद्भावना कवितांक में तो इस तरह हिंदी का जो समूचा श्रेष्ठ संसार था उसमें मेरा आवा गमन बहुती सहुलियत के साथ आसानी के साथ होने लगा और बीस की उम्र तक पांचते पांचते मेरे पास इतनी कविताएं हो गई थी प्रकाशित कि मेरे वरिष्ट कवियों ने मुझे से खाए कि अब तुमारा संग्र आ जाना चाहिए अब तुम अपनी किताब निकाल दो लेकिन वो पूरा दौर था जिस समय में लिखने के साथ साथ थोड़ा पढ़ भी रहा था और साहित्य और खाशकर विश्व साहित्य थी कि प्रती मेरा एक्स्पोजर जो है बढ़ता जा रहा था कई सारी लाइब्रियूरी की सदस्यता तो मेरे पास पहले से थी लेकिन वो उस तोर में मंबई में एक जगह है फ्लोरा फाउंटेन उसकी पास पतरियों पर सेकंड हैं किताबें सेकंड हैं पत्रिकाएं खुब विका करती थी उन पतरियों पर मुझे समकालीन विश्व साहित्य की पत्रिकाएं इफ्रायत में मिलने शुरू हुई जैसे पैरिस रिवियू के पुराने अंक मिले न्यू यॉर्कर के पुराने अंक मिले ग्रांटा के पुराने अंक मिले इसी तरह की और पत्रिकाएं भी और इनमें प्रकाशित होने वाले साहित दिखो और खासकर कविताओं, समकालीन वैश्विक कविताओं को पढ़ने के बाद मैं अपनी रचनाओं के प्रती असंतोश से भरने लगा मेरी कविताओं मेरे वरिष्ठ कवी, मेरे वरिष्ठ मित्र ये तो बहुत पसंद कर रहे थे लेकिन मैं मन ही मन अपनी तुलना उस समकालीन विश्व कविताओं के सर्वश्ष्ट संचैनों के साथ कर रहा था और असंतोश से भरता चला जा रहा था तो इसका एक ही उपाय मुझे सूझा जो राम की शक्ति पूजा में निराला ने कहा है राम के लिए कि छोड़ दो समर जब तक ने सिद्धी हो रगुनंदन तो वही एक पंक्ती जो है मेरे रेफ्यूज मेरे रेस्क्यू के लिए आई कि तुम अब छोड़ तो ये सब अचा इससे एक बात ये भी निकल रही है कि जब आपने पास्चात्य कविताओं को पढ़ा तब आपको ये लगा कि मेरी कविताएं कुछ नहीं है अभी मुझे सुधार की गुंजाइश बहुत जादा है और आप उनसे उन कविताओं के तुलना करने लगे इससे पहले पास्चाते कवियों के तुलना में थोड़ी सी कमतर थी ऐसा तो कोई बयान नहीं देना चाहूंगा मैं कि मैं किसी और पर क्या कहूं ये मेरी अपनी कमजूरी रही होगी कि मैं अपने वरिष्ठों का सर्वश्रेष्ट अपने भीतर शामिल ना कर रहा हूं तो उस तर तुलना उस पूरे लेखन के साथ कर रहा था और मुझे लगा कि और अभ्यास और अध्यायन इसकी उम्र में आप दा एपियन कोरेस्पोंडेंट का नुवाद कर चुगे थे जी उसी समय करना शुरू किया था पहल में चप पर चाहिए ये बहुत बड़ी वात है ये उसी ह जो मेरा ये असंतोश है और जो मेरा अध्यायन है इसी का परिनाम था ये विए मैं निरूदा के पीछे पढ़ गया निरूदा के साथ में बहुत दिल्चस्पी चीज हुई मेरे साथ कि मैंने हिंदी की पत्रिका में पढ़ा कि निरूदा दुनिया के सर्वश्रेष्ट कव कि दा तो बंगालियों में जोड़ता है मैंने कुछ बंगाली मित्रों से पूछा उनको पता ही ने तो मुझे लगा ऐसे कोई होंगे निरूदा फिर मैं एक दूसरी पत्रिका में पढ़ा तो पता चला पाबलो निरूदा तो मुंबई में किताबों की एक दुकाने पीपल आपको चाहिए नो कम से कुन दस अजार रुपे लाओ तो यह उस समय की बात है तो म влиheid दस अजार अच्पने में तो मैंने तो अने हर महाने पैसे जोड़ार करके हैं किताब करें कर inten काणती करते ह baik हर कर तरफ से किताबें जोटां के मैंने मन में के त्यए इक्या कि अगर deixaCsness किताबों को महान इन अपनी मानवी सीमाओं के बीतर उनने सब का अधियन करना है इसलिए कि आप सारी किताबें नहीं पढ़ सकते हों लेकिन जो आप पढ़ सकते हों जिन तक आप एकसेस कर सकते हो उन्हीं सब को पढ़ें और इक कैसे तैह हो रहा था कि कौन स्वेष्ट है कौन नहीं मैंने एक पहला फॉर्मूला ये बनाया था कि इस पूरे ग्लोब में जितनों को Nobel Prize मिला है पहला फॉर्मूला ये था जिनको Nobel Prize मिला है मैं उनको पिक करूँ तो 1960 के बाद 1965 के बाद क्योंकि ये वाला साहिती ज्यादा आकरशित कर रहा था मुझे तो मैं Nobel Prize winners की किताबों को जुटाने लगा अफिर ये बात ऐसी होती है पढ़ाई की दुनिया ना इसलिए इंट्रिस्टिंग होती है कि एक किताब आपको दस दूसरी किताबों तक ले जाती है जैसे निर्मल वर्मा की धुंदे से उठती धुन वो मेरी पसंदीदा किताबों में है और अगर आप उस किताब को पढ़ें तो निर्मल वर्मा को पढ़ रहे होते हैं लेकिन निर्मल वर्मा आपकी उंग में पढ़ते हुए और किताबों से चुड़ा फिर और किताबों से चुड़ा और से चुड़ा प्रामरी में और ऐसी कौन सी चीजे जो उनकी स्थानिय हैं जो ट्रांसेंड होकर मेरे स्थानिय परिवेश तक नहीं पहुंचती या उनका मेरे लिए कोई अर्थ नहीं है उन सब चीजों को मैंने डॉंट्स में डाला बड़ा मैनेजमेंट वाला तरीके से आप हां मैंने पढ़ाई इ एक और चीज उसमें बनाई थी चोकि मेरी पूरी जो शुरुवाती परवरिश थी नो बहुत प्रगतिशील माहौल में प्रगतिशील साहित्य के दाएरे में हुई थी तो उस परवरिश में भी कुछ न कुछ नुख्स जरूर रहे होंगे मुझे ऐसा लगता है तो मैंने एक और लिस्ट उसमें यह मनाई थी मुझे कौन सी चीजें अनलर्न कर देनी हैं जो मैं 17 से 20 की उम्र तक सीखता रहा या तमाम दूसरे लोगों के सानिदे में रहा कर जानता रहा और मैंसे क्या हटा देना चाहिए यह आइडेंटिफाई करना बहुत मिश्किल था और बाक प्रगतिशीलों से तो दिक्कत हुई आपको एक से ने मुझे कोई कहीं दिक्कत प्रगतिशीलों से तो नहीं हुई लेकिन मुझे किसी भी किसम के आग्रह से जो एक लेक की स्वतंतरता को अच्छादित कर देने वाला आग्रह है उससे जरूर मुझे एक परहेज होता है द opinionated lake है एक तरीके से आप उसे बाकाइदा गोली दा वो पोस्टर के बारे में लिखते हैं कि ये मेरे समय की कविता नहीं है बिलकुल जबकि आलोग धन्वा ने इसी संगत में कहाए कि वो कहीं से भी हिंसा की कविता नहीं है वो ये तै कर रही है कि गोली दागने का अधिकार स में शहक होता है, एक कवी की रूप में मैं भी अपनी बाते कहता हूं, लेकिन पाठक की रूप में भी हम सब अपनी अपनी बाते कहते हैं, कोई जरूरी नहीं होता कि कवी जिस तरह से अपनी बात कह रहा हो, पाठक तक उसी तरह से या आलोचक तक उसी तरह से संप्रेशित ह मेरी नजर में वह कविता हिंसा का समर्थन करती है तो मैंने वही बात उसमें लिखी मैं यह चाहता हूं देखे हम एक ऐसे समय में रह रहे हैं जब हर चीज हिंसा का समर्थन कर रही हो हिंसा चाहे व्यवस्था द्वारा की जा रही हो या व्यवस्था के विरोध में की जा रह जाता है बलकि शोशक के लिए काम करने वाला मध्य वरगिये या निमने मध्यम वरगिये बेगुना व्यक्ति मारा बेगुना कर्मचारी मारा जाता है तो इस लोकतंत्रिक व्यवस्था में लोकतंत्र की महिमा का ध्यान रखते हुए उस पूरी परंपरा का ध्यान रखते हु क्योंकि पूरा समय चाहिए हम सिनेमा देख लें वह लिएदिये करता है चाहिए हम म्यूजिक वीडियो देख लेए वह लिएदान के व्याख्यान करते हैं क्वीत लृण अगर कविता भी लिएदिन करेगänder तो वो समाज में उस कॉमलता को उस मानवियता को पचा पाने में या उसका पक्षधर बने रह पाने में संदिक्त हो जाएगी कविता कोई न्यायाधीश नहीं है जो न्याय करे या निर्ने सुनाए न्याय तो खेर कोई नहीं कर सकता कविता कोई निरने नहीं सुनाया लेकिन कविता जो है गवाही जरूर दे साक्षी जरूर हो जिसे कविता आप कहे निरने नहीं सुना सकती है लेकिन आपने एक तरीके से एक बार एक निरने सुनाया पाश की कविता पर आपने कहा कि बीच का रास्ता होता है और आप बकाइदा कुर्सियां हटा के दिखाते हुए बोल रहे थे कि देखी बीच का रास्ता होता है पाश कहते हैं बीच का रास्ता नहीं होता है कि बीच का रास्ता नहीं होता है, ठीक है, लेकिन सारे रास्ते बीच में होते हैं, तो का और में की बीच के अंतर को जो है, लोगों ने छोड़ दिया, होता ने क्या बार कि उधरन, उधर करने वाले की अपनी सहूलियत को भी दिखाता है, तो अब आप देखिए इसी वाक्य को सारे रास्ते बीच में होते हैं यानि बाएं भी कुछ होता है अगर इस तरफ कुरसियां है और इस तरफ दीवार है तो भी रास्ता दीवार और कुरसी के बीच में ही होगा तो मैंने पाश की पंक्ति का खंडन नहीं किया था वैलकि पाश की पंक्ति के सम्मुख एक प्रतिसंसार की बनाने की कोशिश की थी उसी परंपरा का हिस्सा बनते हुए कि सारे रास्ते बीच में होते हैं भले बीच का रास्ता ना होता हो क्या इसका कारणिक यह है कि आप बहुत धर्म के काफी ज़्यादा प्रभाव में आए और जो मध्यम प्रतिबादा का मार्ग है वो बीच में या बीच मार को बीच का रास्ता नहीं कहा जा सकता लेकिन बीच में वाला रास्ता जरूर कहा जा सकता है मेरा पूरा जीवन जो है वो बाध दर्शन से बाध सोच से प्रभावित रहा है और इसलिए मैं खुशी के मौके पर अतिरेक में नहीं जाता अतिरेक की खुशियां नहीं होती या दुख के मुख़़गा अतिरेक का दुख नहीं होता मैं अतिरेकों से बच करके बीच करे उस सम पर, जीवन के उस सम पर टिके रहना चाहता हूँ और यह उसी की ही एक तरह से अभिव्यक्त थी कि रास्ता जो वो बीच में है और उसी पर चलना उसी मध्य मारग पर चलना मेरे लिए मेरे लिए वरेंडिया है ठीक, वापस आते हैं, एकांथ में थे, आपके एकांथ में थे, आपके एकांथ में थे, आपके एकांथ में तो जाहिर सी बात है, आप ही रहेंगे, तो वो लिखा की एकांथ में थे, जो 2000 से 2006 तक संबबता रहा होगा, 6-7 साल का, सो 2006 में आपकी इक कविता प्रकाशित होती है फिर से असंबध नाम से और आप फिर से साहित्तिक परिद्रिश्य में आज आते हैं उसके बाद लगातार आपकी कविताएं प्रकाशित होती रहती हैं और साल 2010 में एक साथ, तीन संग्रह आते हैं, दो कहानी संग्रह और एक कविता संग्रह तो ये दस साल में जतना कुछ था, क्या एक साथ उडेल देने था, कि वो क्या था, कि एक साथ प्रकाशित करवाना है मुझे सब कुछ ये एक अजीव किसम का संयोग था, और आज आप जब सवाल पूछ रहे हैं, तो हाइंड साइट में जाकर के देखने पर लगता है, कि हाँ, इस सारी चीज़ें एक साथ हो गई थी, और शायद उस समय मैंने इस तरह से सोचा होता, तो कुछ और निरने लिया होता, लेकिन इस कि एक छोटी सी प्रिष्ठ भूम ही बनती है, 2006 में नए तरीके से मैंने लेखना शुरू किया, और नए तरीके से चीज़ें बाहर आना शुरू हुई, उसी दोर में असंबध आई, उसी दोर में मदर इंडिया आई, उसी दोर में पोस्ट मैन और बोलते जाओ जैसी तमाम कविताएं आई, और उन कविताओं ने एक एक निर्नायक रूप रेखा बना दी मेरे काम के प्रती, और उसी दोर में बिल्कुल उसके पैरलल ही, यानि एक तरफ अक्टूबर के अंक में, अक्टूबर 2006 में वागरत में मदर इंडिया प्रकाशित हुई थी, तो के साथ अपनी गत्ति के साथ आई, 2006 में मेरी पहली कहानी सावन दांटी के लड़कियां प्रकाशित हुई, फिर 2009 में मेरी आखरी कहानी पिंग स्लिप डैडी प्रकाशित हुई, आखरी यानि चठमी, यानि इस तीन साल के भीतर मैंने छे कहानियां लिख ली थी, और वो छ राजकमल प्रकाशिन के, अश्वत महाश्वरी का शुरुवाती विचार ये था कि इन छे कहानियों को अलग-अलग पुस्तक के रूप में छापा जाए, तो वो छे किताबें अलग-अलग हो जाती, तो 2010 में एक साथ 6-7 किताबें भी आ सकती थी, तब तो मैं शाद कुरसे खड़ा हो कि आप से पूछ रहा हो था, तो दस किताबें, लेकिन वो दस किताबें उस समय, लेकिन चलिए, ये एक अलग अलग वो दृश्य बन गया, कि हम सब लोगों ने आपस ने विचार विमर्श किया, और ये गया, कि इतनी सारी किताबें, तो सही नहीं होंगी, चु कहानी संग्रा हम एक साथ बनाएं, और कविता संग्रा अलग बनाएं, तो छे महीने के घैप में ये सारी चीजें छप गई, आलाप में गिरह आता है, पहला कविता संग्रा आपका राज कमल प्रकाशन से आया है, ये देखिए, अभी नजर गई है, तो पहले मैं यही सवा कोई रीजन नहीं है, बस अलग अलग जिस समय जो मूड है, वो उठा करके पहन ले, इक छोटा सा वो अंतर बनाया, मैंने आगे चल करके, क्योंकि कैप मेरे एफेक्ट में शामिल हो चुकि है, परसनल एफेक्ट में, तो अगर कोई फॉर्मल मौका है, तो राउंड कैप प कैप में देखा है, तो यह दर अचल फॉर्मल प्रेजेंटेशन से आप देख रहे होंगे, इन फॉर्मल हमारे मुलाखात उस तरह से हुई नहीं है, इन फॉर्मल मौकों पर मैं स्पोर्ट कैप पहना प्रिफर करता हूं, क्योंकि मेरी ही टीम संगत की पूछ रहे थी, कविता आपने लिखिया, इसकी अपनी एक कथा है, जो की कालपनिक कथा है, निरुदा और पोस्ट मैन के बीच के कुछ सवान था, तो पोस्ट मैन ने रख लिया, निरुदा ने कहा कि वो आप रख लो, वगएरा वगएरा, निरुदा वहां से चले गए थे, एक कथा इस जहन में चल रहा होता है कि उस पूरे कथानक को कैसे समेटें, या फिर उसमें कलपना का भी सहरा लिया जाए, रचना प्रक्रिया इस तरह की कविताओं की क्या रहती है, जब हम कोई चीज देखते हैं, या कोई चीज पढ़ते हैं, तो वो हमारे अनुभव लोग का हिस्सा बन जाती है, हमारा जीवन सिर्फ हमारे अपने जिये गए पलों द्वारा नहीं बनता है, हमारा जीवना नुभव सिर्फ हमारे अपने जीवन से नहीं बनता है, बलकि हमारा जीवना नुभव हमारे भाशा नुभव से बनता है, जो भाशा हम बोलते और सुनते हैं, उससे भी बनता है, तो ये पूरा का पूरा जो हमारा अनुभाव है, ये हमारी रचनाओं में शामिल होता है, वो पूरा दौर था, जब मैं न केवल विश्व साहित्य पढ़ रहा था अच्छे से, बलकि विश्व सिनेमा भी देख रहा था, उसी कलम में मैंने ये इल्पोस्तिनों देखी थी, और इसने मेरे अनुभाव लोक को बेचैन कर दिया था, बहुत सारी नई चीज़ें डाल दी थी, जैसे हम उस पोस्टमैन से कभी नहीं मिलेंगे, लेकिन उस पोस्टमैन की प्रतीक्षा, उस पोस्टमैन का आवेग, हमारा अपना आवेग बन जाता है, जैसे ह अनात्म है, उसको आत्म बना लेना, और आत्म को अनात्म का अपना महसूस करवा देना, यह हमारे साहित का, हमारी कविता का सबसे प्रमुकुन होता है, ठीक है, इसकी एक और कविता है, सेब का लोहा, यह बिम्ब कहां से आया, सेब का लोहा, यह बच्पन का एक बिम्ब है जब मा सेप काट कर देती थी और थोड़ी देर में वो सेप जो है वो लाल चाओ तब रेडिश हो जाता था लल्चाओं वहाँ पन उस पर आ जाया करता था तो हम पूछते थे ये लाल क्यों हो गया है तो मा कहते थी ये आईरन है इसके अंदर आईरन होता है इसके कराण ये लाल हो जाता है तो वो बिंबु मेरे दिमाग में बच्पन से तैरता था कि सेप के बीतर एक लोहा होता है जो उसका आईरन तत्व होता है जो लाल हो जाया करता है और काटने के थोड़े देरे बाद सेप में जंग लग जाया करती है मुझे सेप की फाग परूगा या लोहा कहलो या पहिये और पटरी के बीच से कभी फुरसत पे निकली चिनगारी या तमाम माफियाओं की मांग से भरी वो प्रार्थना जिसका मसौदा सदियों से अपनी जेब में रखते आया पढ़े जाने के माकूल वक्त का इंतजार करते इसकी कभीता है कि जी जो कभीताएं खुशियों के गुप्थचर में हैं जो आपका इधर जो संग्रह आया उसमें जो आती है और जो अलाप में गिरहा में हैं इन दोनों में एक अंतर तो आकार का दिखलाई दिता है साफसा कि जो लंबी-लंबी कविताएं या कहें खुशियों के गुप्चर के कंपैरिजन में लंबी कविताएं हैं। ऐसा क्यों हुआ कि 2010 में आय संघ्रह से लगाए और 2022-23 में आय संघ्रह की कविताओं का आकार छोटा होता चला गया। 2010 वाले संग्रह में, आलाप में गिरह में, जो लंबी कविताएं हैं या आकार में थोड़ी बड़ी कविताएं हैं, वो सब 17 से 20 की उम्र के दौर की कविताएं हैं, ज्यादे तर कविताएं उस दौर में लिखी थी मैंने, और वो एक ऐसा समय था जब मैं चाहता था कि मैं अनुभवों और अनुभूतियों का संगम बन जाए लेकिं जैसे धीरे-धीरे मैंने पढ़ाई की दुनिया भर के साहित्य के साथ मेरा एक्स्पोजर बना और साथ tota ही संस्कृ्ट साहित्य के साथ मेरा एक्स्पोजर बनता चला गया, उससे ज़ड़ाव बनता चला गया, म उन सुक्ष्मिताओं को पकड़ना चाहती है जिनकी तरफ मैंने इशारा किया कि वो माचिस की तीली जैसी छोटी सी ज्योती है उस ज्योती को पकड़ना चाहती है तो अब यहां आते आते कहीं ने कहीं मेरे बीतर एक रचनात्मक प्रयास ये बनता है कि मैं अपनी कविताओं मैं जीवन की सुक्ष्मिताओं को पकड़ूं मैं उस युवा कवी जैसा बरताओं बंद करूं जो आज पास देखी गई हर बात को जिये गए हर पल को पहचाने गए हर अनुभव को अपनी कविता में नथी दर देना चाहता हूं मैं उस प्रयास से बचा रहा हूं इसका एक कारण ये तो नहीं है कि धर का जो समय है गीत जी जो अभी का समय है वो सोचल मीडिया का दौर है और इसमें मीम्स बनके बहुत जल्दी से वाइरल होते हैं तो कविताओं का आकार छोटा कर दिया जाए उनको सूक्तिनुमा बना दिया जाए ताकि मीम्स बने और कौर वारल हो जाएँ नहीं मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं है पहले बात तो यह कि मुझपर लोकप्रियता का कोई दाव नहीं है मैंने अपनी रचनाए मसमय होने की मूंत या कर तक जा कर के के दुरूर भी लखी है जैसे मेरी कविता है फवल्भी कविता वभैचर 2010 में मूं मैं उसके आखिरी हिस्से में वो पूरी कविता हैं बहुत सारी मेरी जो बहुत सारे उधरन है वो उभैचर कविता से निकाल करके लोग शेयर करते हैं लेकिन उभैचर कविता जैसे मुझे कई मित्रों ने भी कहा है वो पिछली 20-25 वर्षों की सबसे दुरूह कविताओं में से उन्हें नजर आती है या यथार्थ की इतनी गहरी परते हैं उस कविता में उस लंबी कविता में कि वो अपने आप में दुस्साध्य बन जाती हैं तो लोग के प्रियता का दबाव मुझ पर नहीं है और मेरी कविताएं छोटी तो आकार में छोटी हुई हैं लेकिन उन मा के गर्भ में रहता है नौ महीने वैसे एक लेखक के तौर पर मैं समय के गर्भ में छे साल तक रहा हूँ तो उस छे साल में मैंने अपने लिए एक काविय सनरचना बनाई थी वो काविय सनरचना है असंबद्ध काविय सनरचना उसी को घोशित करते हुए असंबद्ध श हर पंक्ति के भीतर एक नया संसार बनने का सामरत्य है तो यह मेरी कविताओं की संरचना ही इस तरह से है कि पहली पंक्ति अगर आप ले तो भी वो कविता जैसी नजर आएगी और पहली के साथ चौथी पंक्ति को जोड़ दे तो भी वो कविता जैसी यानि हर पंक्ति अपने आप में स्वतंत्र रचना का आस्वाद करा सके इस असंबध कावे सन रचना को साधने का मैंने प्रयास पिछले 20 बरसों में किया है और ये प्रयास पंक्तियां जिस तरह से प्रसारिद भी होती है उससे महसूस होता है मुझे कि ये प्रयास असंबद्ध कावे सन रचना का एक मुकाम तक तो जरूर पहुचा है आप कह रहे हैं लोक परीता का कोई दबाव आपके उपर नहीं है नहीं रहा फिर ऐसा क्यूं है कि जब पुस्तक मेरा लगता है तो गी चतरुवेदी वहां आठाट नौनो घंटे तक काउंटर के पास खड़े हुए दिखलाई देते हैं हाँ क्योंकि लोगों ने मुझसे ऐसी मांग की थी कि अगर आप यहाँ पर थोड़ी देर के लिए खड़े रहेंगे तो शायद आप में या किताबों में या जन्ता के साथ एक खास किसम का संबाद इस्थापित हो सकता है मैंने अपने पाठकों से मिलने उनसे संबाद इस्थापित करने में कभी कोई शरम नहीं की कभी कोई कुटाही नहीं बरती क्योंकि अंतता हम उनके लिए कर रहे होते हैं और वो क्या मैसूस करते हैं वो हम जानना हमारे लिए बहुत जरूरी होता है Walt Whitman एक बहुत सुन्दर चीज कहता था कि कविता दो बार लिखी जाती है एक बार तो जब कवी उसे लिखता है और दूसरी बार जब पाठक उसे पढ़ता है और यदि वो पाठक उस कविता को दस बार पढ़ता है तो कविता ग्यारा बार लिखी गई है योगि दस बार उसने लिखी है एक बार मैंने लिखी है तो ये जो चीज है इसको एक्स्प्लोर करने के लिए अपने पाठकों से मिलना इसमें मुझे कोई कोटाही नहीं होती आठ गंटे-नौ गंटे खड़े रहकर कि भी अगर उनसे बाचीत हो उनसे मिलने का मौका मिले और एक तरह का संबाद स्थापित हो सके तो इसमें मुझे कोई बुरा ही नजर नहीं आती है इसको एक पूरा का पूरा धड़ा एक पूरा का पूरा वर्ग किताब बेचे जाने की प्रक्रिया के तोर पर देखता है और आपकी ही कविता है कि मैंने चुन-चुन कर घाटे के सौदे किये मैं अच्छा सौदागर कभी नहीं रहा लेकिन जब पूस्तक मेले की बारी आती है पूस्तक बेचे जाने की बारी आती है तब बहुत सारे कभी सौदागर में बदल जाते हैं नहीं नहीं ये इसको मतलब ये बहुत ही सरल रीडिंग हो गई कभी के साथ चलो चोड़ दो आप कभी के साथ अन्याय को अन्याय करेंगे तो वो एक पूरा मौका अब मुझे ये बताइए क्या दुनिया के बड़े से बड़े लेखक अपने पार्थकों के साथ संबाद करने में हिचकते हैं खाई में साबिनेस दक्षिन अमेरिका के बहुत बड़े कभी हुए पिछले 20 बरसों में उनके जैसी प्रेम कभीता स्पैनिश भाशा क्या तमाम दूसरी भाशाओं में किसे नहीं नहीं लिखी जब वो कभीता पढ़ते थे अपने सभागार में खड़े हो करके तो बाहर कई किलो मीटर तक लोगों की लाइन खड़े हो जाते थे लोग लाइन लगा करके सुनते थे सडकों पर और लौड स्पीकर लगाये जाते थे सडकों पर वैसे लेखक अपने जनता के साथ अपने पाठकों के साथ संबाद किया करते थे मुझे तो लगता है कि जितना हो सके उतना उनसे मिला जुला जाए और उनसे सीखा जाए और केवल पाठकों से ही क्यों जो लोग साहित्य को एक संबेदन शील दृष्टी से देखने का प्रयास करते हैं मैं उनसे सभी से मिलने उनके क्षेत्रों में पहुंच जाता हूँ चलिए अब उसक्रूरता को थोड़ा कम कर देते हैं और थोड़ा उस तरह से रीडिंग कर लेते हैं जिस तरह से आप चाहते हैं खुशियो के गुपचर इसके तींखंड है और तींखंड है आधी, मद्य और अन्थ इसी की भूमिकापे आप लिखते हैं कि यारंभ में संगीत है अन्थ में संगीत है बीच में जो कुछ है वो साहित्य है आदी पर प्रेम का कोट है इस संग्रह के अंत पर भी प्रेम का कोट है मध्य में ईश्वर का कोट है अब मैं दोनों को मिला कर पढ़ूं तो क्या ये माना जाए कि आपके लिए प्रेम संगीध है और साहित्य ईश्वर है इश्वर जैसा एक शब्द जो है वो बहुत कई बार ना हमें अजब किसम की मुश्किलों में डालता है लेकिन साहित्य मेरे लिए जो है वो बिल्कुल उस सर्व शक्तिमान की ही तरह है जो हमें एक रास्ता दिखाता है और आदि और अंत इनमें संगीत होने का एक और कारण है देखे हम इस पूरी सृष्टी के इतिहास को देखे हमें कभी नहीं पता चलता कि इसका आदि क्या है और इसका अंत क्या होने वाला हम कई बार कहते हैं यह अनादि और अनंत है भारती यह चिंतन परंपरा के आधार प उस नाद से उत्पत्ति हुए नाद ब्रह्मा अंत में भी कोई एक नाद होगा सब कुछ चाकर के उसी में विलीन हो जाएगा तो नाद जो है वो संगीत को प्रतनी दित्व कर रहा है पीच में साहित्य है हम जीवन को व्यक्त मध्य के रूप में जीते हैं व्यक्त मध्य आधि और अंत के बीच का जो मध्य भाग है वही हम पर व्यक्त है सृष्टि का उतना ही हिस्सा हम जानते हैं जो किनी दो अंजान बिंदूओं के मध्य में है तो वो व्यक्तमध्य ही मेरे लिए साहित्य है, वो व्यक्तमध्य ही मेरे लिए जीवन है इसी में आप जगर लिखते हैं कि लेखक की यात्रा बहुत कुछ कोलंबस जैसी होती है कोलम्बस तो भारत को नहीं खोज पाया क्या लेखक वो खोज लेता है जो खोजना चाहता है मुझे नहीं लगता ऐसा हम सब ने अपनी किताबों को शुरू करने से पहले एकना रचनात्मक स्वपन अपने भीतर रखते हैं कि हमें उस जगह पर पहुँचना है जैसे कोलम्बस जब यात्रा की शुरुवात पर निकला था तो उसका लक्षय था कि वो भारत खोजेगा लेकिन वो भारत नहीं खोज पाया वो पर्टिकॉलर एक जगह पर पहुचा और उसने कहा कि ये भारत है और बड़सों बाद उसे पता चला कि ये भारत नहीं था वैसे ही लेखक जिस अभीष्ट पर पहुचता है वहाँ जाकर कि उससे लगता है कि मेरी रचनात्मिंग मंजिल यही थी लेकिन कुछ से में बाद पता चलता कि वो मंजिल नहीं है कुछ और ही थी तब ही तो इसकी यात्रा लगातार बढ़ती चले जाती परमपरा में कहा गया है भारती ये परमपरा में कि अमरितम स्यादियाचितम यानि मांगने पर तुमको अमरित नहीं मिलेगा अगर तुम खोजोगे, खोजने जाओगे तो भी तुम्हें अमरित नहीं मिलेगा अमरित अपरत्याशित मिलेगा अमरित तत्व की प्राप्ति अचानक होगी और तब तुम यूरेका के भाव से बर जाओगे ये जो चीज है कि साहित्य का मूल बिंदु है कि आप एक लेखक के तोर पर अपनी रचनाओं में जब प्रविष्ट होते हैं और उस यातरा को पूलने करते हैं तो अपरत्याशित भाव में जो चीजें आपको मिल गई हैं वो अमरित तुल्य होती है वही आपका हासिल होती है और अपरत्याशित होती है योजना बना करके उन सब चीज़ों तक पहुँचना रचनात्मक रूप से संभव नहीं होता तो गीत शदुरविदी क्या खोजने का प्रयास करते हैं लेखन जब करते हैं तो कोई तो धे होता होगा अगर धे नहीं भी होता है उस अंतुष्टे भी होती है अगर लिख कर तो कुछ तो खोज होती होगी जिसको पाना चाहते होंगे जो आपको भारतिय परमपरा में नहीं मिल रही थी जब आप उस तर पर पहुँचना चाहरे थे जहां पास चाहते हैं कभी है तो कुछ तो खोजने का प्रयास करी रहे होंगे मैंने ये नहीं कि मुझे भारतिय परमपरा में नहीं मिल रही थी मुझे अपने आसपास की चो पढ़ाई थी खासकर अपनी रचनाएं जो थी मुझे अपनी रचनाओं में नहीं मिल रही थी यही खोज़ा जाए कि मैं क्या खोज़ना चाहता हूँ मैं क्या हूँ यही सवाल जो है इस रिष्टी का सबसे पुराना सवाल है और इस सवाल के अनेक उत्तर है अनेक अनेक उत्तर है और इसी सवाल को खोजने के लिए बुद्ध बुद्ध बने इसी सवाल को खुजने के लिए महावीर महावीर बने इसी सवाल की तलाश में जीजस निकले इसी सवाल की तलाश में और तमाम धर्म गुरू और तमाम ताशनिक नेता अध्यात्मिक नेता ये सारे लोग इसी सवाल की तलाश में निकले आप भी तो कई जगहों पर इसी सवाल को लेकर गए, जैसे आप ने कहा मुझे आसपास नहीं विला, तो आप दूसरे कवियों के पास गए, विचारकों के पास गए, आप बहुत धर्म की तरफ गए, तो वो खोजने के ही प्रयास में गए होंगे हम सभी अपना अपना प्रकाश खोजते हैं, अंति में बुद्ध ने ये बात कही थी, बुद्ध के जो अंतिम वाक्यों में से एक ये है, किसी को आशिरवचन देते हुए, कि अप दीपो भव, अपना दीपक आप खुद बनिये, एक लेखक के तौर पर, एक कलाकार के तौर पर हम अंतिता अपना प्रकाश खोज रहे होते हैं, हम चाहे बुद्ध को पढ़ें, चाहे महावीर को पढ़ें, चाहे प्रेमचन को पढ़ें, चाहे जेम्स जॉयस काफ का प्रूस्त को पढ़ें, उस समय हम उनके द्वारा अरजित प्रकाश को पढ़ रहे होते हैं, हमार निजी उत्तर दरसल उसी प्रकाश को प्राप्त करने जैसा है इसी संग्रह में एक और कविता है थोड़ा प्रेम की जरफ आ जाते है हरूठी हुई बहुत परस्नल लगती है व्यक्तियत लगती है जी हाँ बिल्कुल इस कविता का भी एक इतिहास है और इस इतिहास को जानने के लिए चोटी सी कहानी यह कविता मेरी पत्नी को समर्पित है और मेरी पत्नी जू है वो मेरे बचपन की मित्र है यानि दूसरी कक्षा से हम लोग साथ में है पांचवी कक्षा के आसपास हमारी नित्रता हो गई थी और फिर पांचवी कक्षा से सोलह साल की उम्र तक हमारे बीच बहुत अजीब किसमे का संबंद रहा कभी लड़ाई होता कभी जगड़ा होता मैं बहुत पढ़ने लिखने वाला संजीदा किशोर था और वो बिल्कुल उल्टी हमेशा शरारत करने वाली अलहड किसम की योती किशोरी तो सोलह साल की उम्र में एक बार यूँ ही किसी एक विवाद और जगड़ा तरसल हम नुकर नाटक बहुत करते थे रंगमंच से हमारा जुडाव था और मैं उसमें निर्देशित कर रहा था और यह उसमें अभिनेत्री थी और किसी एक द्रिशिक के अभिनेय में मुझे कुछ दिक्कत हुई और मैंने इन्हें जोर से डाट दिया अपनी मित्र को और यह छोड़ करके चली गई हमारा ग्रूप छोड़ के चली गई और हमारे उसके बाद हमारा पूरा रंग मंडल जो है वो दराशाई हो गया दो-तीन दिन बाद हम लोगों ने तैकिया कि जाकरे कि इसको मना लिया जाए और हम शाम के साथ साड़े साथ बजे भावना के घर पहुँचे कॉल बजाई और जैसे ही दरवाजा खुला टीवी पे मादरी दिख्षित गाना गा रही थी मेरा पिया घर आया ओ राम जी और ये नाट किये था कि पराकाश था और हमें लगा कि ये कुछ नकुछ जो है अलावकी के संदेश है तो हमने अपने शुद्ध बंबया स्टाइल में भावना से का देख के लिए मादरी दिख्षित जो बोल रहे लिए ना उसको ज़रा से समझ के लिए सही में लिटरली यही लिटरली यही तो वहाँ से हमारे बीच जो है एक भयंकर जगडे के बाद मुसकान का आदान प्रदान हुआ और दो-तिन दिन के बाद ही हमें यह एहसास हुआ कि हम एक दूसरे से प्रेम करते हैं और वहाँ से यानि 16-16 की उस उम्र में हमें यह ताय होगा कि हमें एक दूसरे के साथ रहना है और मज़े की बात है कि हफते 10 दिन महीने भर के अंदर हम दोनों के परिवार भी राजी हो गए हमारा परिवार भी एक दूसरे को बच्पन से जानता था और शायद हमारे परिवार को हम लोग पहले से पसंद आते थे तो हमारे बीच एक अच्छा सा प्रेम संबंध स्थापित हो गया जो कि बेहत चर्चित था हम मोमन पहली पाठक वही हुआ करती है तो जब मैं बहुत सारी कविताएं लिख रहा था बहुत सारी कविताएं रिजेक्ट कर रहा था तब से लेकर अब तक कोई भी एक सिंगल कविता भावना को समर्पित नहीं थी या भावना की बातों पर नहीं थी, तो कई बार वो यूही नाराज हो जाया करती थी, कई बार यूही रूट जाया करती थी, तो उस रूठी हुई को मनाने के लिए मैंने ये कविता लिखी थी, और इस कविता का इस्तिमाल अब भी मैं जो है किसी ब्रहमास्तर की तरह किसी रामभान की तर करता हूँ और पता है यह कोई था हर बार कारगर सा मुझाती है दहागों से जखम देती खंजर ससलती है वह वह लेकिन इधर अगर आप बात करूँ जैसे आपके संघर्ष के दिन हो गए उसके बाद आपने नौकरी छोड़ दी अभी आप लेखन करते हैं कुछ फ्रीलांस का या फेलोशिप्स पर इधर घर आप जाते हैं फिलहाल आप ने एक जगा कहा कि आप हाउस हस्बेंड हैं है ना कि भावना जी काम पर जाती हैं बच्चे चले जाते हैं आप 11.30 बज़ उठते हैं खाना वाना सब के लिए बनाते हैं और यह आपकी दिन चरिया रहती है और फिर रात में आप फेल्प फेल्प करते हैं फिर सुबह साड़े पाच के आसपास आप सो जाते हैं यह आपकी पूरी दिन चरिया है हाउस हस्बेंड की एकसेप्टेंस सुसाइटी में अभी उस तरह से है नहीं क्या आपका ये कहना कि क्या उस माइंड सेट को चेंज करना पहली चीज तो ये दूसरा क्या घर वाले इस चीज के लिए राजी थे कि आप अपना जीवन इस तरह से बिताएं मैं एक ऐसे परिवार में पला बढ़ा हूँ जहां बच्चों के निर्णेयों में अभी भावकों का कोई विशेश दखल नहीं होता हम सब बच्पन से ही हम सबी अपने अपने निर्णे लेने के लिए सोतंत्र थे और खासकर मैं तो इसलिए भी क्योंकि मुझे मेरे माता पिता का भी समर्थन प्राप्त था मुझे अपनी बेहन और अपने भाई का भी समर्थन प्राप्त था और अपने सारे जो वरिष्ठ लेखक हैं जो हमारे घर परिवार का ही हिस्सा बने हुए थे उनका भी समर्थन प्राप्त था तो मुझे अमूमन सामाजिक स्विकार्यता को पाने के लिए कोई विशेश कोशिश नहीं करने पड़ी जिस दिन मैंने ये तै किया कि अब मैं शादी कर रहा हूं भावना के साथ में तो इसमें मुझे कि किस्म का कोई कहीं से अडंगा नहीं आया था एक तो बात आज भी मुझे कभी कभी हंसी आती है और एक अलग किस्म का सौभाग ये भी मालम पड़ता है कि जब मैंने शादी की थी सन 2000 में तो उस बरस पहल में मेरी शादी की सूचना छपी थी ज्यान रंजन जी ने बाकाइ के दुलार के केंद्र में थे हमें हर जगह से प्यार एक जोड़े की तरह एक कपल की तरह हमें हर जगह से प्यार मिला करता था और वो अभी भी मिलता है ज्यान जी भी कमाल के रखती है अद्भुत अद्भुत मेरे तमाम शिक्षकों में कई शिक्षकों में से एक ज्यान ज जिसे मैंने बहुत सीखा, 16-17 की उम्र से उनकी चिठियां मेरे पास आती रही, उनकी चिठियों ने मुझे बहुत कुछ सिखाया है, और एक वाकी जो मैं आज तक नहीं भूलता हूं, और उस वाकी को तमाम नौजमानों को सुनाता हूं, अपनी इसमृति से, कि साहित्य, सौ मीटर की फर्राटा दौड नहीं है, साहित्य, एक मैरा थन है, अगर जिन्दगी बर दौडने का माददा तुम्हारे फेफ़डों में है, तब ही इस साहित्य की दौड में कुदो, ये उनका वाक्य था, और ये वाक्य में बहुत दो को सुनाता हूं, और इसी के कारण, इस तो कहीं ने कहीं ये उस वाक्य से, तो सामाजिक स्विकारेता वाली बात हो रहे थी, हमने कभी उस चीज के बारे में सोचा नहीं, हमने वही किया, जो हम दोनों को सही लगा, और ये सवभाग्य है कि उन बातों को दूसरों ने समर्थन दिया, चलिए, निवनुतम मैं पर कराता हूँ, इस किताब कविताओं की फॉर्मैटिंग पर बात करना चाहता हूँ, जिस एक कविता में दो पंक्तियाँ बाइन तरफ है और बाकी दाइन तरफ है, इटेलिक्स में, दोनों को अलग अलग पढ़ा जा सकता है, और दोनों को आप एक साथ करके बढद सकते हैं ये तयार है। नारेटिव नौवल्स में होता है। मुल्टि लियर नैरेटिव माह कावियों में होता है। क्या वैसा हम एख छोटी कविता में साधारण आकार की आधुनिक कविता में पा सकते हैं। उसके लिए मैंने कविता को दो हिस्व में बाठा। एक बाई तरफ एक अलग narrative, नाई तरफ एक अलग narrative, जिनको आप साथ में पढ़ें तो भी कविता का रूप बनेगा, अलग से पढ़ें तो भी कविता का रूप बनेगा, तो असमबद्धता के साथ साथ एक महा का व्यात्मक चेतना को छूने का भी यह कहिन के प्रयास था यह इसी में एक कविता है निविद उसके दो ड्राफ्ट है एक पुराना ड्राफ्ट है एक नया ड्राफ्ट है नया ड्राफ्ट से ठीक पहले पुराना ड्राफ्ट प्रकाशित है इसमें जब नया ड्राफ्ट लिख रहे हैं उसमें दाई और पुराना ड्राफ्ट भी पूरा का ये नियम ये है कि किसी कविता की रचना करने के बाद उसको विभान डॉप में लिखकर करके एक संतोश प्रद रूप तक पहुंचाने के बाद उससे एक साल के लिए अपनी दराज में छोड़ दो। उसे छूओ मत, उसे किसी को सुनाओ मत, उसे कहीं चपवाओ मत. एक साल बाद मिकाल करके उसे पढ़ो. यदि कोई कविता तुम्हारी दराज में एक साल तक जंदा है, तो इसका अर्त है कि वो बाहर निकल करके जंदा रहेगी. लेकिन अगर वो कविता तुम्हारी दराज में ये एक साल के अंदर ही मृत हो गई है या वो लगभग मृत प्राय या क्लांत हो चुकी है इसका मतलब भी बाहर नहीं निकल पाएगी तो कविताओं के इस तरह से अलग अलग तरीके के ड्राफ्ट पे काम करने के बाद एक na confusion वाले इस्तिती पैदा हो जाती है कि आखिर दो ड्राफ्ट तो बन गए हैं, तीन ड्राफ्ट बन गए हैं ये भी मुझे सुन्दर लग रहा और ये भी सुन्दर लग रहा है अब क्या किया जाए तो कभी-कभी जब ऐसा कोई confusion आता है तो किसी एक को चुनने की बजाए मैं ये करपाँ कि दोनों ड्राफ्ट पाठक के सामने रखता हूँ कि जो है वो आप पाठक खुछ चुन ले मेरी तरफ से मैंने इन दोनों ड्राफ्ट की रचना करती है इसी में उन तमाम विचारकों के नाम भी है ये कर्यों के नाम भी है जो संभवता आप बनना चाहते होंगे जिन की तरह आप देखते होंगे जिसमें ओडिसिस का नाम है कालिदास का नाम है बियाटिस का नाम है दानते हैं वासवदत्ता हैं हुमर वर्जिल वसुबंधू अश्वघोष कुमार जी नेरुदा मीर गालिब खुसरो काफका यानि गीच चत्रवेदी किन किन की तरफ देखते हैं वो सब इसकी भी तरह है जी हाँ बिल्कुल हम अपने जीवन को दिन में गुजारते हैं रात में गुजारते हैं दिन में हमारे सिर पर सूरज चमक रहा होता है एक ऐसा लेखक या एक ऐसा कलाकार होता है जो हमारे पूरे रचनात्मक व्यक्तितों पर सूरज की तरह प्रकाश डालता है हमें बिल्कुल प्रकाशित कर देता है हम अपना जीवन रात को भी जीते हैं और कभी-कभी खुद हम रात होते हैं और हमारे बीतर कई सारे दूसरे लोग सितारों की तरह चमक रहे होते हैं तो जब मैं अपने जीवन को अगर रात की तरह जी रहा होता हूं तो उसमें बहुत सारे रचनाकार बरतमान के, अपीद के, इतिहास के, इस सारे रचनाकार रात को चमकने वाले सितारों की तरह हमें प्रकाशित करते हैं, वो हमें रोमांच से भरते हैं, वो हमें कई बार रास्ता दिखाते हैं, हम कितने हम सब नाम निविद है कि इनके चारण से तमाम देवता ज्वागरत हो जाएं हमारे भीतर के वो सारे वो सारे सितारे ज्वागरत हो जाये ये कविता एक मंत्र है, ये कविता उस मंत्र की तरह है, रिगुवेद की तरह, एक और चीज देखने में आती है, अगर आपके कविता संग्रहों को आप उठाएं, तो उसके पहले पन्ने पर, तीन कवी या विचारक रहते हैं, एक कोई पास्चात्य सिधान्त का विचारक होगा कोई भी हो सकता है, एक उर्दू का होगा, और एक भारतिय होगा, जो अमोमन संस्कृत परमपरा से आता है, ये क्या अपने परमपरा को याद करना है, या उनके प्रतिकृत अग्यता है, या फिर आपकी उस पूरे संग्रह करनी चोड़ा है, ये दोने चीज़े हैं, जैसे कोई गायक अपना गायन शुरू करने से पहले अपने मुर्षद को सलाम, अपने मुर्षद को प्रणाम करता है, वैसे एक तरह से मैं अपने गुरुआं को प्रणाम कर रहा हूं, और अपनी परमपरा का सूत्रत कहीने कहीं से दिखा रहा हूं, तेखिए, मैं हूँ हिंदी का लेखक, हिंदी भाषा में लिख रहा हूं, प्रस्तुत किताब जो हिंदी भाषा में है, और मैं अमोमन तीन एपिग्राफ चुनता हूं, पहला एपिग्राफ है था है संस्कृत से, यानि मेरी परंपरा का एक प्रस्थान बिंदू संस्कृत से करके आता है दूसरा अम्मुमन होता है उर्दू से यानि जो मध्ययुग का साहित्य है उसके साथ भी मेरा रिष्टा है वो भी मेरी परंपरा का हिस्सा है और तीसरा जो कोट होता है उधरन वो विश्व की किसी भी भाशा से या मेरे किसी पसंदीदा विश्व लेखक का होता यानि वो वैश्विक परंपरा भी मेरी अपनी परंपरा है यानि परंपरा के रूप में हिंदी के लेखक का रिष्टा संस्कृत, उर्दू और वैश्विक परंपरा इन तीनों से जोड़ता है तो दरसल ये तीनों मेरे कक्ष के तीन गवाक्ष हैं तीन रोशनदान हैं जहा चुनोटी यही तो यह भारतिया परम्परा एंजर की परम्परा यही होते हैं । क्रियाट होता क्योंकि रचनात्मक्ता जो होती है वो क्रियेटिव कउन्फिक्ट से बनती है जो रचनात्मक संगर्श है विभिन्य सांस्कृतिक परफराओं की बीच उनिसे हमारी रचनात्मक्ता का विकास होता है, यहने sound की तरह होती है, जैसे एक sound है, sound जब तक दो या दो से अधिक चीज़ें आपस में टकराएंगी नहीं, तब तक sound नहीं बनेगा, आवाज नहीं बनेगी, जीब तालों से टकराएंगा तो आवाज बनेगी, उंगल जैसे आज मेरी आवाज खराब है, यह तो आपका स्वास्त जना गड़बड है, बोपाल की आब औ हावा कहीं न कहीं असर दिखा रही है, नहीं नहीं कोशिश कर रहे हैं जितना, एक और कविता है जिस पर काफी विवाद हुआ, काफी चर्चा में रही, और आज तक होती ह चेहरा, प्रेम में डूबी स्त्री का चेहरा बुद्ध जैसा दिखता है, कई लोगों ने कहा कि भई प्रेम तो कामना से उपजता है, बुद्ध करुना के प्रतीक है, आप यहां पर स्त्री को कामना की जगा करुना के प्रती जुका हुआ दिखा रहे हैं, यानि वो जो प कब करुणा मैं ही होती है आप वही उसको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि हमारी कविताएं हमारी अनुभूतियों का प्रतिविंबन करती है वो अनुभूतियों का चित्रन करती है वो कोई सिध्धान्त नहीं होती है और कविता को अनुभूती की तरग रहन करना चाहिए कविता को सिध्धांत की तरग रहन करने से कई बार रचनात्मक चुनतियां, सामने खड़ी हो जाती है और वो कुपाठ की तरफ भी हमें ले जा सकती है, तो ये जो कविता है कि दर असल एक निजी अनुभूति का प्रतिफलन है ने जी अनुभूति का चित्रन है मेरी नजर में ज्यात इतिहास में प्रेम के सबसे बड़े बिम्ब प्रेम की सबसे बड़ी प्रेम का सबसे बड़ा रूपक बुद्ध के यहां बनता है स्वयम बुद्ध अपने आप में प्रेम के सबसे बड़े प्रतीक की तरह देता है, जिससे मैं प्यार करता हूँ, जिसके साथ मैंने अंतरंग क्षण गोजारा है, तो एक निजी अनुभूति को निजी अनुभूति से जूड़ी हुई कविता की तरह देखना चाहिए, सिध्धान्त की तरह देखने से बचना चाहिए, ये कई बार ये बात होती है, साहित्य की सबसे बड़ी उपलब्द ये होती है, कि वो अनात्म को आत्म में परिवर्तित कर देता है, और आत्म को अनात्म तक ले करके जाता है, तो मेरा निजी अगर किसी के अनात्म से जुड़ता है, तो ये मेरे लिए उपलब्दी है, ये हर बार संभाव नहीं होता, और इस्थानिये परंपराएं हमारे रुदाय के निज से भी निर्मित होती हैं, इसलिए तो निज अनुभूतियां साहित में रुपांतरित होती हैं, ये निजता की कविता है, सैधानति की नहीं है, धीरे धीरे गीजी देखा गया जैसे एक समय था, आप बहुत ज़ादा प वो पुलिटिकल स्टेंड कहा गया, कविताओं में तो नहीं दिखता है, और खासकर 2003 तक आते आते तो आप केवल प्रेम की कविताओं ही लिख रहे हैं, तो जानना चाहते हैं कि गीच चत्रवेदी का पुलिटिकल स्टेंड है क्या, अच्छा इस सवाल को अगर आपके अन मोल याद की तरह चरिश करता हूँ, वो वही युवा वस्था का दोर, किशोर आवस्था से लेकर युवा वस्था का दोर, जब हम बहुत सारे नाटक कर रहे थे, नुकर नाटक कर रहे थे, मोर्चे निकाल रहे थे, मैं राजनीतिक पार्टी के साथ बहुत सक्रियता से ज जाते थे, मुंबई के आसपास का जो आदिवासी इलाका है, जवहार, मुखाडा, वाडा, तलासरी, इस सब ने मुंबई के 50-600 किलो मेटर के दायरे में ही पड़ते हैं, उन जग वहाँ पर जा करके काम किया करते थे, और इतना मैं राजनीतिक रूप से सक्रिय था, एक बार पर पूरा उस कच्रे को साफ किया, और उस कच्रे को बैग में भरके नगर सेवक के घर तक पहुँच गए, नारे लगाते हुए, लगबग ये 20-25 मिनिट तक हम लोगों का जुलूस, हमारा धरना, हमारा नारा चलता रहा, और महां जा करके नारे और लगा करके उसके बाद सब यहां वहां तितर बितर हो गए और वहां बाद में पुलिस आ गई, और हम लोगों को ढूणने लगी, और बारी मुश्किल से हम लोगों की गिरफतारियां बच गई, बड़ी मुश्किल से, यांई ऐसी सकृइता थी हम लोगों की उस समय, लेकिन मैंने कहा ना, जैसे मैं जीवन के ज्यादा खरीब जाता गया किताबों के और साहित के ज्यादा करीब जाता गया मुझे ये लगने लगा कि मैं अपनी पूरी काट में राजनितिक चीजों के लिए बना नहीं हूं राजनितिक आंदोलन is not my cup of tea मेरा पूरा व्यक्तित्व उसके लिए बना नहीं है और मौभंग जैसा शब्दे अलग संदर्भों में हम ऐसा कहें कि जब मेरे अध्ययन का दाइरा बढ़ने लगा तो मुझे ऐसा लगा कि राजनितिक विचार धाराएं वो हमारी सोच को कहीं न कहीं से एक कैद में ले जाती है हमारी सोच को सकरा बनाती है देखिए विचार धारा में जुड़ा हुआ है विचार धारा यानि आपको धारा के साथ साथ ही चलना है यानि आप धारा के दास है विचार धारा के साथ अगर आप चल रहे हैं तो आपको धारा का दास बनना ही पड़ेगा लेकिन यदि आप विचार के साथ हैं तो आप किसी भी धारा के दास नहीं बनेंगे विचार अपने आप में संपूर्ण है तो मैं उसके बाद से, जब से मैंने पढ़ाई आप विचार के साथ हैं, विचार धारा के साथ हूँ विचार धाराओं से मेरा कोई वो नहीं है और दूसरी बात, जो सवाल का दूसरा हिस्सा था राजनीतिक उपस्थिति मेरे कविताओं में मेरे पूरे साहित में मेरी राजनीतिक सोच का प्रतिबिम्बन होता है मेरी राजनीतिक चीजों का प्रतिबिम्बन होता है जैसे खुशियों के गुप्चर में अगर देखें तो आपके सामने किताब पढ़ी है उसमें कविता है, खुलें, एक कश्मीरी बच्चे के खथ वो राजनीती है, उसी में चुरुँ में ही एक कविता है सामो recording आत्म कथा, पढ़ें उसे वो एक राजनीतिक है हर कविता में राजनीतिक पक्ष कहीं न कहीं होता है क्योंकि कविरी की राजनीती मैं एक बात बहुत जोर देकर कहता हूँ और मैं अकेला ही नहीं बलकि दुनिया के बहुत सारे लेखक, बहुत सारे कवी इस बात को जोर देकर कहते हैं कि कवी की राजनीती, राजनेता की राजनीती से अलग होती है कवी अपनी राजनीति का चित्रन अपनी सोच और समझ के अनुसार करता है वो किसी राजनीतिक विचार धारा का कुनाम नहीं होता मैं राजनीतिक बातें कहता हूं लेकिन किसी राजनीतिक पार्टी की बात नहीं करता हूं यह अंतर है तो जिस संसार का ब्रहम सत्य ये हो कि मनुश्यता ही सरवश्रेष्ट है उस संसार में मनुश्यता की बात करना और मनुश्यता की पक्ष में आजीवन खड़े रहना यही एक कवी की सबसे अच्छी राजनिती हो सकती है यही मेरी राजनिती है और मेरी तमाम कविताओं में मेर तमाम रचनाओं में, चाहे वो आलाप में गीरा, नियूने तम्मे, या खुशियों की गुप्तचर हो, चाहे वो अधूरी चीजों का देवता, या अभी अभी ताजा जो आई है, सिमसिम, उसमें भी ये दिखाई देता है, सिमसिम पूरी तरह से राजनितिक उपन्यास है, स कहानी होई, फिर उपन्यास हो गया, ये ऐसा क्यों होता है, कि कुछ कविताएं आपकी कहानी में तबदिल हो जाती है, फिर लंबी कहानी में तबदिल हो जाती है, जैसे कि सिंधु लाइब्रेरी, वो भी पहले कविता थी, फिर उसमें से एक नौवेला निकला, सिमसिम, औ और ये कैसी के कहने पर था या फिर जो आपको एक translation का grant मिलने वाला था उसकी वज़ा से था ये उसकी वज़ा से नहीं इसका एक अलग वो है जैनेसिस है एक रचनात्मक आदत जो मैंने अभी बताई आपको कि एक रचना को कई ड्राफ्ट में काम करने की एक आदत इसके कारण भी होता है कि रचना पर काम करते करते उसके भीतर कई सारी नई संभावनाओं के बारे में आप खुद संग्यान लेने लगते हैं को महसूस होता है तो इससे होता है पर्टिकुलर सिमसिम के बारे में क्या हुआ था ये एक सिंदु लाइबरेरी नाम की एक कविता है जो कि मेरे संग्रह आलाप में गिरह में संग्लित है और ये मैंने तब लिखी थी जब मैं 21 साल का था यानि 1998 में और इस कविता का बहुत स् इन्हों ने इसका बहुत प्यार इसको बहुत प्यार दिया था 2007 के आसपास जब मैं कहानियों पर काम कर रहा था और मुझे भारत भुशन अगरवाल पुरसकार मिल चुका था विश्नु खरे ने दे दिया था तो ऐसे ही चर्चा के दौरान एक बार उन्होंने मुझसे कहा कि सिंदू लाइबरेरी का जो विशय है पाकिस्तान से आए हुए सिंदी हिंदू और उसके विस्थापन की तरासिदी ये अपने आप में अनूठा और अंचुआ विशय है इसके अंदर एक कहानी रहती है तुम उस कहानी को क्यों नहीं लिखते तो मुझे एक प्रेर ना म मेली कि हां मैं इसको कहानी में तब्दील कर सकता हूं और मैंने उसे कहानी में तब्दील किया 2007 में 2016 में उस कहानी के अंग्रेजी अनुवाद को मेरी अनुवादक है अनीता गोपालन उन्होंने उसे अंग्रेजी में अनुवाद किया और उस अंग्रेजी अनुवाद को प पढ़ने का सवभाग्य बना, आउसर बना, अनिता गोपालन ने ये सुझाया मुझे, कि इसके अंदर एक उपन्यास रहता है, जैसे कविता के भीतर एक कहानी रहती थी, वैसे उस कहानी के भीतर एक उपन्यास रहता है, तो विनोच जी वाली वो पंक्ती कविता के भीतर पह सको तो इस कहानी की कई छूटे हुए पहलूओं को तुम छूँ सकोगे और वो वही हुआ मैंने उस पर एक उपन्यास की रचना शुरू की फिर वही कहुँगा जैसे आपने कहा कि लोकप्रियता मेरे लिए कभी कुछ रहा नहीं है लेकिन हर बार ये कहा गया कि कविता चुक दिल ना भी करते तो अनिता को पलन को वह ग्रांट ऑल्रेडी मिल चुक थे उसकी वजह से चर्चा में आ चुकी थी वह चर्चा वो जो लोकप्रियता थी उसको उपन्यास में बुना सकते थे अग्यास सकते थे पुनाना बुनाना तो बिलकुल अलग किसम के बात है जिस पे आप कविता लिखें और उससी भी बात के कई तरीके हो सकते मेरा अपना तरीका है अपने रचनात्मक व्यक्तित्व को अनवेशित करना और कहानी को उपण्यास की तरफ ले यह दियाने कपि प्रयास करना ये थीम का विस्तार, उसको विराट रूप देना, ये एक रचनाकार कैसे करता है, क्योंकि जब आप कविता के भीतर उतर रहे हैं, और आप उसमें से कहानी निकाल रहे हैं, फिर उस कहानी के भीतर प्रवेश कर रहे हैं, फिर आप उसमें से उपन्यास निकाल रहे हैं, मेरा जो theme है काम करने की संरचना है मेरी असंबध संरचना लेकिन जो विशे वस्थू है वो है अपूर्णता इसलिए मेरी किताब अधूरेपन को कई बार एक अरगे देती है अधूरेपन की पूरी अवधारणा को तो theme के रूप मेरी अवधारणा है अधूरापन देखिए एक कविता थी जो कि अपने आप में पूर्ण थी जो कि आपके लिए भी पूर्ण है लेकिन कुछ समय बाद मुझे महसूस हुआ कि यह कविता पूर्ण नहीं अपूर्ण है इसको पूर्ण करने के लिए कहानी में रुपांत्रित कर रहा हूं है और पूर्ण है मैंने उसी में यह लिखा है क्योंकि पूर्णता एक भ्रं है क्योंकि पुर्णता तक हम पहुंच नहीं सकते हैं और कहानिया कभी पूरी नहीं होती बल्कि वह एक जगह पर जाके ठिठक जाती हैं ठिक कि वहीं पर मूड़ करके अपना नया रास्ता बना लेती हैं कहानियों में यह है तो विशाय वज्त है मेरा अधूरापन जिसे प्राने के लिए मैं नित नए प्रयास करता हूं अपनी ही पुरानी रचनात्मक्ता मेरे लिए अपूर्ण हो जाती है जिसे पूर्ण करने के लिए एक नए पढ़ाव तक एक नए मुकाम तक पहुँचने का प्रयास करता हूं चलिए अनिता गोपालन की तरफ आते हैं उन्होंने ट्रांसलेशन किया अनिता गोपालन के बारे में लोग जानना चाहते हैं कि कौन है पहली बात केवल गीच चतुवेदी की रचनाओं का ही ट्रांसलेशन करती हैं कैसे मुलाकात हुए थी अनिता गोपालन मेरी मित्र हैं और उनसे मुलाकात जो है वो सोशल मेडिया पर ही हुए थी और उन्होंने मेरी कुछ रचनाएं पढ़ी थी और उसके बाद हमारा संबाद हुआ अनुवाद करने वाली जो बात है वो बड़ी दिल्चस्प रही यह कि हमारी मित्रता हमारा स अनिता गोपालन बहुत विद्वान हैं पढ़ी लिखी हैं बिट्स पिलानी से इन्होंने कंप्यूटर की पढ़ाई की मैथेमेटीशन हैं बहुत लंबे समय तक यह औस्ट्रेलिया में रही न्यूजिलैंड में रही आधी दुनिया घूम चुकी हैं बहुत सारे अलग अल संत जैसा संकोच है और संतों जैसा वैराग है किसी चीज से कोई ज्यादा लेना देना नहीं तो इस तरह का एक व्यक्तित्व मेरे जेवन में आया जिसकी जो अंग्रेजी साहिते पर बड़ी घंगोर पकड़ रखता था और मेरे साथ ऐसा था कि अमूमन मेरी कविताओं को लोग अंग्रेजी में अनुवाद करके मेरे पास भेजा करते थे कि आप पर्मिशन दे दे तो इसको हम कहीं पर चपवा ले और थोड़ी बहुत अंग्रेजी मुझे भी आती है तो मैं उन अनुवादों को पढ़ करके थोड़ा बुझ जाया करता था थोड़ा असंतुष अनुवाद करता था कि नहीं वह बात आने पाई है तो जैसे डॉक्टर होते ने सेकेंड ओपीनियन लेने के लिए अनुवाद भेज दिया करता था और वह पढ़ते ही उसको रिजेक्ट कर देती थी ना इसमें वह बात नहीं है इसमें मजा नहीं है इस तरह दस अगले तीन-चार साल में और मेरी कविताओं का मेरी रचनाओं का अंग्रेजी अनुवाद करने के लिए इतने लोग लगे हुए थे और इतनी दिमांड हो रही थी दस के बाद तो आज नहीं बोले भाई तुम ही कर दो यहीं हुआ यहीं हुआ यहीं हुआ कि जब अनीता Gopale ने दसमें को भी रिजेक्ट कर दिया मुझे लगा था कि इसमें थोड़ी संभावना है थोड़ा बेहतर कि और उन्होंने कहाest दीसमें वह लिए नहीं है तो और लेट हो मैं पढ़ लेती हूं लेकिन मैं फ्रांस्टेशन नहीं किया है मैंने का आप देखो अगर या तो फिर ग्यारवे को तुम एकसेप्ट कर लो ग्यारवे को रिकमेंड कर दो वैसा हुआ नहीं उन्होंने लगातार बाचीत की और फिर एक दिन उन्होंने का कि ठीक है मैं अनुवाद की कोशिश करती हूं कुछ कविता है उन्होंने अनुवाद की और देखिए उनकी प्रतिभा है और उनकी लगन है समर्पन है और भाशा की उनकी समझ है मैं उनके बहुत बड़ा उनके काम का बहुत बड़ा प्रशंसक हूं मैं तो उनकी भाशा और साहित्ति की उनकी समझ है कि उन्होंने अनुवाद उस समय वो सिर्फ दूसरी भारती अनुवादक थी जिनको यह पुरसकार मिला, उसके पहले अर्विंद कृष्ण महरोत्रा को मिला था और दूसरी अनिता गोपालन को, और मेरी जो सिमसिम थी यह कृती, यह दूसरी गल्प कृती थी जिसको वो ग्रांट मिला था, मेरी उधर प्रकाश की किताब को मिला था, तो यह पहला उपन्यास आपका, बाद में उपन्यास की रूप में तबदील होता चला गया, ग्रेजवली, क्या हो रानिखेत एक्सप्रेस का, डिरेल है या आउटर पर खड़ी है, ऐसा कहें कि वो आउटर पर खड़ी है, आने वाली पात वही है अन्जुम भाई, रचनात्मक संतुष्टी, मैंने कहा ने, एक कविता को मैं एक दराज में एक साल तक के लिए रख देता हूँ, अगर एक साल तक भी वो जिन्दा रह गई तो मैं उसे बाहर लाने के बारे में सोचता हूँ, रानिखेत एक्सप्रेस के साथ भ ऐसा अवकाश मुझे मिलने ही पा रहा है, तो जिस तरह का आप काम करते हैं, उपन्यास वाला, कहानियों वाला, कविताओं वाला, इनको हटा के एक और तरह का आपने पिछले दिनों काम किया, और उस पर आप हुए खूप ट्रोल, वो थी कविता की वर्क्शॉप, लेखन की वर्क्शॉप, पहले का था, लेकिन वाइरल हुआ, और लोगों ने आपको ट्रोल करना शुरू कर दिया, मेरा सवाल ये है कि इतने आप पे मीम्स बनते हैं, आप इतना ट्रोल होते हैं, कभी मन नहीं करता है कि उनको जवाब दिया जाएगा, ट्रोल्स को जवाब देना रचनात्मक कार्य नहीं है, और मैं अपने जीवन में ऐसा कोई कार्य नहीं करना चाहता, जो रचनात्मक ना हो, जीवन बड़ी मुश्किल से मिलता है, शन, समय बहुत मुश्किल से मिलता है, उस सारे समय को मैं रचनात्मक रूप से इस्तिमाल क करना चाहता हूं और दूसरी बात ये है अगर किसी को मेरी रचना पसंद आती है तो उसे उसकी प्रशंसा करने का अधिकार है मैं किसी को प्रशंसा करने से रोक तो नहीं सकता हूं उसी तरह अगर किसी को मेरी रचना ना पसंद आती है तो उसे उसकी आलोचना और उसकी निं लेकिन एक बात और कहूंगा, कि एक दार्शनिक था, जिसने कहानी सुनाई थे, मुझे उस दार्शनिक का नाम नहीं याद है, दो पंक्तियों की ये कहानी है, कि जान, विक्टर के बारे में, जो भी पंक्तियां कहता है, उनसे विक्टर का परिचय कम मिलता है, जान का परिचय ज्यादा मिलता है, तो मेरे बारे में जो भी कोई अच्छा लिखता है, या बुरा लिखता है, तो उसके लिखे हुए से, मेरी रचनाओं का, या मेरे व्यक् तित्व का परेशे ज्यादा मिलता है, लोगों को ये बात ध्यान में रखनी चाहिए, लेकिन ये मेरी जग्या से है, देखते तो होंगे मीम्स, जो मीम्स पंते हैं, आपके नाम से, या फिर आपके उपर जो लिखा जाता है, बोला जाता है, पहला रियक्शन देखने के सुन्दर कहते हैं, अगर आप लिखना पढ़ना चाहते हैं, तो अपने इंटरनेट कनेक्शन को आफ कर दीजिया, तो आप सच में अच्छी लिखाई, पढ़ाई, एक अवरता के साथ कर लेंगे, मैं इंटरनेट कनेक्शन आफ नहीं कर सकता, योगि मुझे हमेशा इंटर लब्द होता है, वो इसी तरफ से उपलब्द होता है, बाकि मैं उसमें सैर सपाटा नहीं करता हूं, तो इसलिए कई बार मुझे पता नहीं चल पाता है, लेकिन कुछ एक मित्रों ने मुझे कुछ एक मेम्स दिखाए हैं, जैसे मैं अभी हिंदी नामा की जो पूरी टीम ह अंकुष कुमार और ये, मैं उनके साथ कुस्तक मेले के दौरान उनके घर गया था, तो वहां मुझे कुछ अच्छे नौजवान मिले, जो बड़े ही रोमांचक और फणी तरीके से कुछ नए मीम्स बनाते हैं, उन्होंने सारे मीम्स मोबाइल में और कंप्यूटर में खो खोल करके हासा, क्योंकि sense of humor बहुत अच्छा था, अगर sense of humor अच्छा हो, तो हसी दिल खोल कर आती है, रात को लिखते हैं, पूरे हमेशा, मैंने कभी कोई कविता दिन में नहीं लिखी, भुलकड हैं, बहुत, ऐसा लोग कहते हैं, और दीरे दीरे खुद को भी मैसूस होने पता है एक बार तो क्या हुआ था, मेरी पतनी मैं उससे में पञचाब में रहता था, और मेरी पतनी भोपाल से पन्जाब आ रही थी, मेरा तबादला हो चुका था, पंद दे निन पहले पहुच गया था, वो पंद दिन बाद आ रही थी, और मैं दफ्तर हम बैठा काम कर था, साड़े साथ बजे शाम को मुझे उनको लेने रेलवे इस्टेशन जाना था, लेकि मैं नौ बजे तक नहीं जा पाया, क्योंकि मैं पेज बनाने में इतना बीजी हो गया था, इस कदर भूल गया था, उन्होंने किसी उस जमाने में मॉबाइल फोन इतना आम नहीं था, तो नहीं नौ बजे रात को किसी से मॉबाइल फोन ले करके, फिर मुझे कहा कि मैं इस्टेशन पहुंच चुकी है, तुम क्या भूल गये हो, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें मेरे जीवन में, मुझे शर्मिंदा करने के लिए, शर्मिसार करने के लिए आती रहती हैं क्या गीत चतुरवेदी में श्रेष्ठता बोध है? ऐसा तो कुछ नहीं है, मैं तो बहुत अधना सा, बहुत साधारन सा इंसान हूँ, जो अभी भी अपनी रचनात मकताओं के भरों से रहना चाहता है, बाकि ऐसा कोई बोध मुझे मेरे बीतर अभी तक तो नहीं आया है जितना मिला गीत चतुरवेदी को, अब तक जितना मिला, कभी ये भाय नहीं लगता कि ये सब छूट ना जाए मरे हाथ से, इतने फॉलोर्वर्ज हैं, आमत और पर साहतेकारों के नहीं देखे जाते हैं, कहीं तो ये भाय रहता होगा कि ये हाथ से फिसल ना जाए ये बात तो सही है, कि एक कृपा, एक अनुकमपा लगाता रही, लेकिन मेरे जीवन की फिलोसिफी एक बहुत अलग गटना से आई है, मैं एक चोटा सा खिस्सा सुनाता हूँ, मेरे जीवन की पहली हवाई यात्रा, 2003 का बरह से मैं एक अखबार के लिए काम करता था, और उ आठमे दिन, मेरे गेस्ट हाउस के दरवाजे पर एक मर्सीडीज आके रुकी, और गेस्ट हाउस के मैनेजर ने कहा, कि आपको आपके आफिस की तरफ से बुलावा आ गया है, आपको आज ही लौटना है, और हमने आपके लिए आपको एरपोर्ट तक ले जाने के लिए ये क्या बात थी, जो बिलकुल अभावों से और साधारन मॉडेस्ट बैक्ग्राउंड से आया हुआ हो, मर्सीडीज में बैठा हुआ है, और मर्सीडीज एकदम सर्राटे से दौर रही है, अद्वुत अनुभाओ, वो मर्सीडीज मुझे ले कर गए गई, एक लंबे ड्राइ केसे हुई, मैं बहुत खुश हुआ और मुझे ऐसा लगा, होता न जैसा कि अब लगता है कि अब तुम्हारे बुरे दिन खत्म होने वाले हैं, तुम्हारे अच्छे दिन शुरूर है, चड़ दी कला है, और यह सब चीजे मेरे मन में आने लगी, मैं वहां से मुंबई और मुंबई से दिल्ली पहुँचा और इन सब में मुझे रात के बज़ गए 11, अपने घर तक पहुँचते पहुँचते, 11, 12 बज़ गए मुझे, घर पहुँचने के बाद दफ्तर से मैसेज आया कि इसी समय दफ्तर आ जाओ अब उस जमाने में कोई गाड़ी खोड़ा कुछ था नहीं, नौइडा का वो हिस्सा लगबग, वीरान रहा करता था मेरे पास कुछ टैक्सी नहीं, गाड़ी नहीं बाहर निकला, एक रिक्षे वाला जो है, वो सड़क के किनारे सो रहा था, मैंने उसे जगाया उसने कहा, चौराहे तक ले जाओंगा उससे आगे नहीं, चौराहे तक पहुँचा मैं, वहां खड़ा करके इंतिजार करने लगा, आटो टैक्सी का कुछ नहीं मिला, मुझे एक ट्रक मिला, तो मैंने ट्रक वाले से लिफ्ट मांगी, और ट्रक में चढ़ा, वो मुझे हाईवे तक ले करके गया, कि इसके आगे लिफ्ट में, सर्वीस लेन में जाना है, सड़क पर जाना है, यहाँ आप अपना इंतिजाम खुद कर लीजिए, मैं यहीं तक आपको छोड़ सकता हूँ, मैं वहाँ उतर गया, और वहाँ खड़ा होकर के चौराये पर किसी दूसरी गाड़ी का इंतिजार करने लगा, मुझे कुछ नहीं मिला, वहाँ भी कोई आटो अपने दफ्तर पहुँचा, प्लेन से, मर्सेडीज, मर्सेडीज से, बैल गाड़ी तक, यह मेरे जीवन का ने बहुत बड़ी लर्निंग है, मेरे सुबह, मेरे दिन की शुरुवात मर्सेडीज से हुई थी, मैं शांदार आवाई जहाज में, बिजनेस क्लास बगरे में सफर कर रहा हूँ, बिल्कुल अच्छी तरह यात्रा कर रहा हूँ, और उसके बाद मेरे दिवस का अवसान बैल गाड़ी में होता है, मुझे लगा, कहीं ने कहीं, यह जो आये हो, तुम ऐसे परिवार से आये हो, जो बैल गाड़ी जैसा परिवार था, तो अपनी उत्स को, अपनी उत्पत्ति को, अपनी उस शुरुवात को कभी मत भूलना, क्या बात है, एक, आपके साथ एक रैपिट फायर खेलते हैं, है ना, मैं ग्लास, मैं पानी बीच में आये, जो भी कौन है, वो आप तुरंद बताईएगा, ठीक है, उसमें पास्चात्य और अपना भारती दो रहेंगे, दान्ते, दान्ते, महा कवी, कावे की वो परंपरा, जो धर्म, अध्यात्म और चीवन, तीनों के पीच एक सेतु बनाती हैं, प्रूस्त, प्रूस्त प्रकाश स्तंभ, रोशनी है, वो मेरे जीवन में प्रूस्त का बहुत महत्त है, मेरे रचनात में जीवन प्रूस्त का बहुत बढ़ा योगदान है, बोरहेस, बोरहेस, एक ऐसा गुरू जिससे मैं कभी मिला नहीं, यानि मैं कहीं भी फंस्ता हूं, गुरू मंत्र मुझे बुरहे से मिलता है रास्ता वही दिखाते हैं रिल के रिल के मेरा सबसे प्रिय कवी पुरी दुनिया में जो एक ऐसा देवदूत था जिसके पंक जो हैं जूल से हुए थे जगायवस्की जगायवस्की जिसने कविता की उत्तर आधनिकता मुझे जिससे मैंने सीखी जो एक मैं यह कहूं की आधनिक महा कवी मारकेश मारकेश जादू नीचे नीचे जीवन दर्शन की पूरी खान और मैं यहां पहले भी आया था कुवनाराण की कविता ने यहां पहले भी आया था तो उसको भी पढ़ते हो मुझे नीचे याद आते हैं और नीचे को याद करते हैं कुवनाराण की कविता की मैं यह पहले भी आया था, eternal recurrence इस पुरी दुनिया में, मैं आज भी उपस्थित हूँ, पहले भी उपस्थित था और बाद में भी उपस्थित रहूंगा कोईट सी, चे एम कोईट सी एक ऐसा टीचर जो साहित्य और संगीत जो नमी और रुखापन जो खारापन और मीठापन दोनों की बीच के अंतर को इस्तिमाल करना सिखाता हो पामुक पामुक क्लासिक और प्रचलित दोनों की बीच संतुलन और सैयम कैसे साधा जाए ये पामुक निरुदा मैं आपको बीच में रोकूँ आपने न बहुत ही चतुराई से मेरे चारों प्रिय लेकरकों का नाम ले लिया मैंने अपने लिए एक निजी कैनन बना रखा है बो मा को पा बोरहेज मार्केज कोईजी पामुक मैंने अपनी सारी चीजें इन चार के संसर्ग से इन चार के मिश्रण से प्राप्त की हैं तो मैं तो इसके लिए बड़ा धन्यवाद कहूंगा कि आप बोमा कोपा तक आए हुए पाबलो नेरुदा प्रेम के सबसे बड़े गायक पेसोवा जो मैं हूं और जो मैं नहीं हू वो सब पेसोवा हैं यानि इतने रूप हैं कहें ऐसे कहें कि एक में अनेक का जो कांसेप्ट है जो अवधारना है उसका व्यक्ति के रूप में अनुवाद फरनांदो पेसोवा कामू अलबेर कामू यानि अथक रूप से एक ही काम को बार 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 किये जाओ फिर भी सफल ना हो तो रोना मत करो मिठव सिसिफ़स शिम्बोर्स का अरे वाँ क्या बात है विश्वाद शिम्बोर्स का उनके बारे में एक शब्द कहना बहुत मिश्किल है फिर भी मैं उनको जो कहूं वो ग्रैंड मदर तो ग्रैंड मदर ऑफ और लिट्रेचर ऐसा कहें जब विश्वाद शिम्बोर्स का को नोबिल प्राइज मिला था तो मैं छोटा से था नौजवान था और टाइमस आफ इ अरे क्यों देखी और लगा किस्सा की सुदर हैं अगर मेरी कोई दादी होती तो आश् सिसी संदर होणी चाहिए थी और उनकी रचनाय विलकुल उसी परिवेश में मुझे लेकर के गई सॉंदर ये के उसी परिसर में निर्मल वर्मा वही फिर से वही बात है निर्मल वर्मा यानि वो टॉर्च जिसको जला करके हम कई बार हिंदी साहिति के निविड अंदकार को पार करते हैं क्रिश्न बल्देव वाइद समकालीनिता का एक ऐसा उदाहरन यानि इसको मैं थोड़ा सा ज्यादा शब्दों में एक्स्पेंट करूंगा क्रिश्न बल्देव वाइद को पढ़कर वैश्विक समकालीनिता सीखी जा सकती है यानि राजेंद्र यादो, कमलेश्वर, मोहन राकेश और निर्मल वर्मा यह सब उस समय लिख रहे थे जिस समय वेस्ट में सैमुल बैकट लिख रहे थे लेकर इन सब की लेखन की समकालीनिता बेकट जैसी नहीं है कृष्ण बल्देव वैद पहली नजर में ही लगते हैं कि हाँ यह बेकट के समकालीन है इनके अंदर वो वैश्विक समकालीनिता का बोध है मुक्तिबोध क्या कहें? मुक्तिबोध, महा कभी मुक्तिबोध कुमार नारायन कुवा नारान, कुवा नारान भी मेरे लिए प्रकाश इस्तंभ है, उनके लिए एक शब्द मैंने अपनी कविताओं में लिखा है, सूर्य प्रभा, चंद्र प्रभा, सूर्य का प्रकाश ले करके चांद प्रकाशित होता है, और चांद का प्रकाश ले करके हम जैसे कभी प् विष्णू खरे मेरे उस्ताद थे और उस्तादों के उस्ताद थे आलोग धन्वा बहुत ही प्रियकवी पाश पाश भी बहुत ही प्रियकवी और जिनकी जिनके खून के उबाल में कई बार ठंड के दिनों को हम अलाव की तरह तापते हैं क्या बार इन दोनों को आप कोट नहीं करते लेकिन मैंने पूछ लिया मैं हमेशा कोट करता हूं पाश को मुझे पाश बहुत प्रिय हैं मैं उन लोगों में से हूँ हिंदी के जिन्होंने प आश को पंजाबी में सुना और गुना है मूल पंजाबी में आपका एक कोट है मेरे पास सपने हैं लेकिन ठूहर महत्वका आंगशाए नहीं कौन से सपने हैं पहले सपने जो मैंने अभी थोड़ से पहले कहे थे कि मैं अपनी रचनाओं के माध्यम से ना कि वह अपने आपको जानना चाहता हूं बलकि समस्ते संसार को समस्ते सृष्टी को थोड़ा बहुत समझना चाहता हूं उससे अनवेशित करना चाहता हूं तो वो जो जिन मूल के प्रति में काम करता हूं, विश्व शान्ति, विश्व बंधुत्व, पुरी दुनिया में एक मुहपत का सामराज्य हो, सामराज्य किसी भी तरह का हो सकता है, लोगों को लगता है कि महात्व कांग्षा बुरी है, मैं कहता हूं महात्व कांग्षा भी हो तो भी कोई बुरी मेरी नजर में हिटलर की महात्वकांग्षा फूहण महात्वकांग्षा है और गांधी की महात्वकांग्षा एक सुन्दर सौपन की तरह है मैं ऐसे द्वैत में हमेशा गांधी की तरफ आहिंसा की तरफ मानवियता की तरफ खड़ा हुआ दिखाई दूंगा क्या वो पैंसल बार जाता हूँ 1992-1993 का समय था और मेरी जो दीदी थी जो जिन्होंने मुझे लिखने के लिए प्रेरित किया था वो हमेशा बीमार रहा करती थी मुझे कभी याद नहीं है कि मैंने उन्हें पूरी तरह स्वस्त देखा हो मैं 15 का था वो 22 का था 1993 की जन्वरी का महीना चल रहा था और लंबी बीमारी के बाद उनकी हालत जरजर हो चुकी थी 27 के जन्वरी के आसपास की तारिक थी मुंबई में खुब दंगे हो रहे थे बाबरी मस्जद धाये जाने के बाद और मेरे पिताजी प्रयास कर रहे थे कि म अमाम प्रयासों के बाद भी उस रोज न तो एंबुलेंस का इंतिजाम हो पाया न डॉक्टर का इंतिजाम हो पाया और हमारी आखों के सामने मेरी बहन ने दम तोड़ दिया उनका निधन हो गया तो उस एक घटना ने मेरे उपर बहुत गहरा प्रभाव डाला चुकि उनक निधन से एक दिन पहले उन्होंने मुझे एक पैंसिल दी थी कि तुम लिखते हो तो तुम इसी पैंसिल से लिखना देख रहा है तुम अच्छा लिखोगे तो उनके निधन के एक देड़ माहिने बाद जब मेरा आप अपने आप में आया मैंने थोड़े से होश संभाले भवनात्मक्ताएं कम हुई तो मुझे उस पैंसिल की याद आई और मैंने उसको शार्प किया और उससी लिखना शुरू कर दिया क्योंकि उन्होंने कहा थे कि इससे लिखोगे तो बहुत अच्छा लिखोगे तो मैं बहुत अच्छा लिखने के लिए बस लिखता चला गया और मैंनो उस पैंसिल को लिख लिख के खतम कर दिया और मुझे ऐसा है कि मैंने कोई बहुत खास चीज़ें लिखी नहीं थी पंद्रा साल का लड़का क्या लिखेगा लेकिन वो पैंसिल खत्म हो गई ना तो मेरी दीदी अमर थी ना वो पैंसिल अमर था ना पूरा का पूरा वो क्षण अमर था और आज मुझे लगता है कि मुझे वो पैंसिल खत्म नहीं करनी चाहिए थी मुझे वो पैंसिल याद आती है लिए कहीं कहीं ये भी लगता है कि मैं उसके बाद से जिस भी कलम से लिखता हूँ जिस कीबोर्ड से लिखता हूँ मेरी दीदी की दीवी वो Pencil उस कलम में, उस Keyboard में धरकती रहती है तो मेरे लिखे हुए हर वाक्य में, लिखे हुए हर शब्द में कहीं ने कहीं मेरी दीदी की आत्मा, मेरी दीदी की उपस्थिती मौझूद रहती है और क्या गीच चतुरवेदी से अब पाठक दर्शक एक्सपेक्ट करें कि क्या आने वाला है नहीं किताब कौन सी? उसके बारे में समय रहते उसके बारे में समय रहते मैं आम तोर पर यह सवाल हर संगत में यंत में करता हूँ मैं आप से किया नहीं और लेकिन अप सोच रहा हूं कर लूँ कि क्योंकि वह सवाल ऐसे ही होता है लेकिन वो दूसरे फॉर्माट में आई गया कि ऐसी कौन सी चीज है जो आप करना चाहते थे और नहीं कर पाए है वित्टक और करना चाहते हैं रानिखेत एक्सप्रेस जो आउटर पर खड़ी है दिखते हैं कब तक खड़ी रहेगी मोटर कंट्रोलर के रूप में जो है मुझे अतरिक्त सक्रिय होना पड़ेगा चलिए आपकी सक्रियत आयू ही बरकरार रहे और रानिखेत एक्सप्रेस आउटर से उसको ग्रीन सिगनल म अगे हम लोग उसको पढ़ सकें ऐसे ही आपके कविताओं के कहानियों के उपन्यासों के अनुवाद हों लिखते रहें स्रुजण्त रहें बहुत बहुत शुक्रिया आप संगत में आये बहुँद की बहुत चाहता हूँ इस कारेक्रम का अंत आपे कविता पार्ट करके कर ले जाओ ये जमीन पेर पहार नदियां और बर्फ जिनके लिए तुम बम फोड़ते हो ये सब कहीं न कहीं मिल जाएंगे मुझे पिता फिर कहीं नहीं मिलेंगे जिस जगा गाड़े थे मैंने अपने दूद के दांथ उसी जगाड आया हूं पिता को धमा के के बाद जिनकी सिर्फ उङनी मिली थी शादी की अंगूती से पहचाना था माने उनकी बाकी देह को मैंने कलपना में दफन किया जैसे बाकी देह को समुर्थी में प्यार करोंगा सुना है मर के पिता पेड़ बन जाते हैं जो उठती रहेगी तुमारी ओर मिट्टी के नीचे से खामोश जागती सोचती उंगली क्या बात है बहुत शुक्रिया गीज जी हमारे परिवार में सुरू से संग और जनसंग की हवाएं खुब चली थी और इन ही हवाओं के बीच मैंने सांस ली थी कि मेरा जो अपना जीवनी आत्मा भी विट्टी है आप बीती ही है और एक समय ऐसा आया कि मुझे लगा कि मैं आजिवासों के लिए चली जाओंगी जारकन उदारी करन के वाद से आप देखिये कि हर जगे पुलीस छावनी बन गया है हर जो अजिवासी एडिया है हर एक किलो दो मिलाओं के भीच एक साडी है तो इस ते बढ़के सत्य और क्या होगा मेरे सामने जब मेरी माँ को पता चला कि मैं धर्म गुरूं पर लिख रही हूं तो उन्हों ने का कि तुम्हें कोई टॉपिक नहीं मिला क्या हूं एक वेस्टे उखर गेती मुझसे कि आपूद खो